नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विवेक पांडे। बहुत बहुत स्वागत है आपका Bihar Adda247 YouTube channel पे। दोस्तों ये कंप्यूटर साइंस की क्लास है। अगर BPSC TRE 4.0 या स्टेट की तैयारी कर या किसी भी कंप्यूटर साइंस में टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही लाभान्वित हो सकता है। ठीक है, मैं आपको बता दूं, अब अगर आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो आप मार्केट में आती अभी है। टीचिंग का एग्जाम है। अभी आपको मैं बता दूं कि बैंकिंग सेक्टर में एसओआईटी का भी नोटिफिकेशन है जो आपका ये आने वाला है। तो मैं आपको ये पूरा क्लियर कर देता हूं कि वो बच्चे जो यहाँ पे आ, कवर कर रहे हैं, ठीक है, तो सारे स्टूडेंट को मैं ये आपको बताता हूं कि वो बच्चे जो इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं यहाँ पे, आप ये पॉइंट समझ लीजिए कि आपके लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटी हैं जो अभी हैं। आ, तो बस आपको कंटिन्यूटी बना के रखनी है और अपनी तैयारी आपको लगातार बनाए रखनी है। चलिए, तो ज़्यादा समय नहीं लेते और सेशन की शुरुआत करते हैं। जुड़ चुके हैं यहाँ पर, मैं देख चुका हूँ यहाँ पे बिरजू जुड़ चुके हैं, मीरा जुड़ चुके हैं, सौरभ जुड़ चुके हैं, इतिशाम जुड़ चुके हैं, विकास जुड़ चुके हैं, शिल्पी जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत नमस्कार है सबको। चलिए आज के एजेंडा पे मैं बात करता हूं कि आज का एजेंडा क्या है। आज का एजेंडा कुछ ये है कि आज हम लोग क्या करने वाले हैं, चूंकि कल हम लोग डिस्क शेड्यूलिंग पे काम कर रहे थे, यानी कि कल जो टॉपिक हमारा चल रहा था उसी को इनहेरिट करेंगे आगे। तो सबसे पहले डिस्क शेड्यूलिंग का हम लोग कुछ टॉप कुछ सम डिस्क शेड्यूलिंग है जो कल डिस्कस कर चुके थे, सम डिस्क शेड्यूलिंग है ये हम लोग कल डिस्कस कर चुके थे, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने एफसीएफएस के बारे में चर्चा कर लिया था, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने स्कैन भी चर्चा कर लिया था और एसएसटीएफ भी जो लास्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस कर चुके थे, ठीक है। आज के वीडियो में क्या करेंगे तो डिस्क शेड्यूलिंग से न्यूमेरिकल है जो जितना रह गया था वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद प्रोसेस शेड्यूलिंग से भी हम लोग कुछ न्यूमेरिकल है करेंगे, मतलब थोड़ा बहुत हर तरह की पॉसिबिलिटी है जो हमें लेके चलना पड़ेगा जब bpsc के बारे में बात कर रही है, तो हर तरह तरह का एग्जाम में क्वेश्चन है जो हम लोग यहाँ पे, ठीक है, तो ये चीज़ें मैं आपको आ, <clears throat> तो ये चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि किस पॉसिबिलिटी को लेके हम लोग चलने वाले हैं और यहाँ पे क्या क्या करना है। तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे हम लोग डिस्क शेड्यूलिंग के बाकी जो टॉपिक है वो आज करेंगे और साथ ही साथ हम लोग प्रोसेस शेड्यूलिंग का भी चीज़ आज स्टार्ट कर देंगे, देखते हैं कहाँ तक ये हो पाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, अगर आप bpsc 4.0 की तैयारी कर रहे हैं तो आज आप बिहार शिक्षक भर्ती महापैक से, बिहार शिक्षक भर्ती महापैक से आप जुड़ सकते हैं। ये आज आपको जब Y706 का इस्तेमाल करेंगे तो आपको 3x validity पे अवेलेबल है। और अब मेरा नया बैच आ रहा है आयाचित 2.0, आयाचित 2.0 आ रहा है फोर किसके लिए, तो फोर टी आर ई फोर के लिए, टी आर ई फोर के लिए 2.0 नया, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ पे ऑलरेडी हम लोग बता रहे हैं यहाँ पे चीज़ें और मैंने डिस्कस किया। अगर इनरोल करना चाहते हो आज इनरोल करना है शिक्षा भर्ती पे कीजिएगा, बाकी दिन करना है तो सिर्फ अगर एक ही स्पेसिफिक है तो आप आई 2.0 पे कीजिए। मेरा सजेशन है कि अगर आज इनरोल कर रहे हैं तो आप शिक्षा भर्ती पे कीजिएगा, क्योंकि वो आपको लोएस्ट प्राइस में आज अवेलेबल। बाकी आपका कॉल है, आपको क्या करना है, ठीक है। चलिए हाँ, लेकिन मेरे साइड से कंट्रीब्यूशन है वाई सेवन जीरो सिक्स, ठीक है, वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करके आप इनरोल कर सकते हैं। चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि कल जो भी चीज़ें हम लोग यहाँ पे कर रहे थे वहाँ पे अगर मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो डिस्क शेड्यूलिंग क्या है। Disk scheduling and management are essential component for computer operating system that handle organisation, यानी कि डिस्क शेड्यूलिंग और प्रोसेस शेड्यूलिंग में क्या है, आ, ये सब ऑलरेडी हम लोग आ, बता चुके हैं, ठीक है। ऑलरेडी हम लोग ये बता चुके हैं कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पे होगा, ठीक है। डिस्क शेड्यूलिंग क्या काम करता है, जाहिर सी बात है सबसे बड़ा इसका जो टारगेट होता है वो वो क्या होता है, वो टारगेट होता है कि सीक टाइम को रिड्यूस करना। सीक टाइम क्या है ये ऑलरेडी लास्ट वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं। सीक टाइम, लेटेंसी टाइम क्या होता है ये भी हम लोग लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो एक बार रिवाइज कर देते हैं कि अगर आप हार्ड डिस्क पे गए हैं और हार्ड डिस्क में अगर हम सीपीयू किसी हार्ड डिस्क से डेटा मांग रहा है, अब डेटा एक्सेस करने को हम लोग कहते हैं एक्सेस टाइम। एक्सेस टाइम कहने का मतलब है रिक्वेस्ट टू रिस्पॉन्स के टाइम को हम लोग एक्सेस टाइम कहते हैं। वहां पे जो हार्ड डिस्क में अगर डेटा बात करते हैं, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे दूसरा जो पॉइंट होता है वो डेटा वहां पे है वो मेरा ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है। डेटा जो होता है प्यारा दोस्तों वो मेरा क्या होता है, वो मेरा ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है। ये पॉइंट बहुत अच्छा है, मैं बता देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है। तो स्पेसिफिक ट्रैक को ढूंढने में जो समय लगता है उसको हम लोग सीक टाइम कहते हैं, और उस ट्रैक को जो आ, ठीक है, अरे यार क्लास तो वो छः बजे चल रहा है, जो न्यू बैच स्टार्ट होगा उसका टाइम होगा शाम चार बजे, और पुराना बैच जो छः बजे चल रहा है वो चाहे दो बैच चलेगा, ठीक है, दो बैच पैरेलली चलेगा, एक छः बजे जो चल रहा है वो चलेगा ही, और ये चार बजे नया बैच जो स्टार्ट है, ठीक है। आ, कौन सा कोर्स अच्छा है सर स्टेट कंप्यूटर साइंस के लिए? देखो जो स्टेट टारगेट कर रहे हैं ना उसको महापैक लेना चाहिए, क्योंकि अभी एग्जाम डेट जिस अगर एग्जाम डेट कल होता तो आप किसी एक स्पेसिफिक बैच पे चल जाइए, एग्जाम डेट में टाइम है तो आपको टच में बना रहना पड़ेगा, इसलिए मैं बोल रहा हूं महापैक। बाकी एक बैच है एक एग्जाम के लिए सफिशियंट है, अभी आईएचई बैच है वो टीआरई के लिए सफिशियंट है, और जनक बैच जो होता है वो मेरा स्टेट के लिए सफिशियंट होता है, ठीक है। अभी अगर जो बच्चे स्टेट की तैयारी कर रहे हैं वो आईएचई टू पॉइंट ओ में एडमिशन ले लीजिए, काम आपका हो जाएगा, ठीक है। अब ज़्यादा इसमें डिस्कस नहीं करेंगे और बात करते हैं टॉपिक पे। तो जैसे कि कल हम लोग डिस्कस किए थे डिस्क शेड्यूलिंग की क्या आवश्यकता होती है, तो डिस्क शेड्यूलिंग के बारे में कॉल्ड डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम भी कहते हैं, इसका काम क्या होता है, इसका टोटल सीक टाइम को रिड्यूस करना इसका मकसद होता है। F C F S scheduling algorithm होता है मेरा, एस एस टी एफ होता है सॉर्टेड सीक टाइम हमारा शेड्यूलिंग एल्गोरिथम होता है। उसके बाद स्कैन शेड्यूलिंग एल्गोरिथम होता है जो स्कैनिंग पे काम करता है, और सी स्कैन होता है सर्कुलर स्कैन पे होता है। वन बाय वन फिर लुक होता है और सी लुक है। इतने प्रकार के डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम है।
लास्ट वीडियो में हम लोग एफसीएफएस पे बात किए थे, तो एफसीएफएस क्या करता है, जो पहले आता है उसको पहला काम करता है, नहीं फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली सर्विसेज। इस पे न्यूमेरिकल भी लास्ट वीडियो में कर चुके थे, एक बार इसको देख लीजिएगा। फिर एसएसटीएफ क्या होता है, ये कैसे काम करता है, और इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल भी हम लोग कल की वीडियो में देख चुके थे, न्यूमेरिकल भी कल की वीडियो में हम लोग देख चुके थे। अब आगे बढ़ते हैं, इसका भी न्यूमेरिकल हो चुका था। अब आ, स्कैन भी हो चुका था, सर्कुलर स्कैन भी कल हो चुका था। जो बच्चे आज पहली बार जुड़े हैं तो प्रीवियस वीडियो जरूर देखिएगा जहां पे आपको, ठीक है, तो मैं आपको ये बता देता हूं यहां पे कि बेसिकली लुक लुक डिसशेड्यूलिंग पे अगर हम बात करते हैं प्यारे स्टूडेंट, तो ये क्या है, तो अभी तक हम लोग स्कैन तक बातें कर चुके थे, स्कैन तक बातें कर चुके थे और सर्कुलर स्कैन तक बातें हम लोग कर चुके थे। आज जो बातें स्टार्ट होगी वो लुक से स्टार्ट होगी और सर्कुलर लुक पे ये चलेगी, ये चीजें धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ने वाली है, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला पॉइंट क्या है सर, लुक काम कैसे करता है। अगर हम लुक डिसशेड्यूलिंग एल्गोरिथम पे काम करते हैं तो ये काम कैसे करता है। आज की स्टोरी यहीं से स्टार्ट। अभी तक मैंने आ, आप बीती आपको बताई, अभी तक मैंने आपको क्या बताई, आप बीती की क्या क्या चीजें हमारी हो रही थी। अब मैं जो डिस्कस करने वाला हूं यहाँ पे, बिल्कुल अभी जो हम लोग बात डिस्कस करने वाले हैं वो क्या करने वाले हैं, तो अभी सबसे पहले हम लुक के बारे में। तो लुक क्या बोलता है दोस्तों, लुक ये बोलता है कि look start from the first request at one, यानी जो पहला हेड दिया होगा, ठीक है, वहां से स्टार्ट करे और एक एंड की ओर भागेगा, ये एक एंड की ओर भागेगा, पहला काम तो ये करेगा। And moves toward the least request, और सबसे अंतिम रिक्वेस्ट तक जाएगा एट द अदर एंड. अब यहां पे क्या था कि आपको अगर याद होगा कि जो लुक क्या करता था, लुक सॉरी इससे पहले स्कैन क्या करता था कि एक जगह से स्टार्ट हुआ और भागता था तो सबसे अंत तक भाग के जाता था, न, न, लास्ट तक जाता था, मतलब इन बिटवीन रिक्वेस्ट तो है ही। अगर वो मान लो, आप ऐसे समझो कि अगर आप मान लो कि पटना से स्टार्ट किए हैं और गया तक आप गए हैं, पटना से गया के बीच में है मान लेते हैं, तो अगर कोई ट्रेन आपका पटना से गया तक जा रही है, अगर आपको अगर आपको वो क्या करता था कि अगर मान लो कि यहां किसी स्टेशन से स्टार्ट किया है और लास्ट गया तक जाएगा, ठीक है, लास्ट गया तक जाएगा, ठीक है, ये क्या करेगा, आपको ये याद रखिएगा, लुक डिसशेड्यूलिंग क्या करेगा कि भाई अगर सवारी मेरा जहानाबाद तक का मिला है तो जहानाबाद तक का ही लेगा, ये ये पटना से स्टार्ट करेगा और ये जहानाबाद तक का ही इसके पास अगर सवारी है तो जहानाबाद तक ही जाएगा। लुक लेकिन देखेगा कि कहां तक की सवारी मेरे पास है, ठीक है, कहां तक की सवारी मेरे पास है, ये उसी के पास जाएगा, ठीक है। लेकिन आ, स्कैन क्या करता है कि नहीं, स्कैन मेरा कहां तक चला जाएगा, तो भाई हमको, हम पटना से उठे हैं, जो जो मिलेगा सबको बैठाते हैं, मेरा ट्रेन खाली भी रहेगा, फिर भी हम गया तक जाएंगे।
ये क्या कर रहा है कि नहीं, अगर जहानाबाद तक मुझे सवारी है तो अगर मैं जहानाबाद में मेरी सवारी खत्म हो जाती है तो मैं वहीं रुक जाऊंगा, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। तो that is the difference between look and scan. तो स्कैन क्या करता था, गया तक चल जाता था, इसको जहानाबाद तक मिला है तो ये जहानाबाद में ही रुक जाएगा। ये एग्जाम्पल समझ में आ गया। अब इसके न्यूमेरिकल पे आते हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए अब यहां पे देख रहे हैं, सब स्टेटमेंट देते हैं। Move last request to other end servicing all the request in between, ये सारे रिक्वेस्ट को कर सकते हैं। उसके बाद after reaching the last request at the other end had reverse the dia, अब लास्ट रिक्वेस्ट तक चला जाएगा, जहानाबाद तक चला जाएगा और फिर वहां से ये घूम के आएगा और फिर घूम के आके देखेगा कि पटना से पहले कौन कौन सा स्टेशन है, दानापुर वगैरह होता है ना, तो फिर ये दानापुर अगर छूट गया होगा तो उसको लेगा, जो भी स्टेशन पीछे छूट गया तो पीछे वाला का बाद में लेगा ये, ठीक है। तो ये इस तरह से ये काम कर रहा है। सेम वही है कि बस यही कि लास्ट एंड तक नहीं जाएगा, जहां तक सवारी मिला है ये वहीं तक जाएगा। ये इसका काम करने का तरीका हो गया। चलिए, after reaching the last request at the other end had reversed its direction, ये फिर से रिवर्स कर लेता है, ठीक है। If it then return to the first request of the starting, फिर रिवर्स करके वो फर्स्ट रिक्वेस्ट तक आता है, and servicing all the request immediately, यानी कि जहां फिर पीछे आएगा, पीछे आने के दौरान याद रखिएगा जब वो पीछे आएगा तो आने के दौरान जो भी बीच बीच मिलेगा सबका सर्विस करते हुए आएगा और इस तरह करके हमारा ये अंत तक पहुंचेगा। तो ये एक जनरल कॉन्सेप्ट है किसका, तो लुक का ये जनरल कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। ये किसका हो गया, तो ये मेरा लुक का ये जनरल कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। समझ में आ गया सर आप लोगों को? चलिए ठीक है, तो अब यहां पे थोड़ा सा दिमाग में ये रख लीजिएगा कि ये अगर ऐसा करेगा तो क्या क्या अच्छाई बन सकती है। तो सबसे पहला बात आप देखेंगे कि आ, मेरा सिक टाइम पे क्या खबर पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं ठीक है, कल कौन सा एग्जाम्पल दिए थे मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है कि कल कौन सा एग्जाम्पल दिए थे, तो ठीक है, ये एग्जाम्पल दिमाग में बैठा आप लोगों को, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे अगले पॉइंट। अगला पॉइंट क्या है, तो यही काम अगर मान लीजिए कि ये मेरा डिस्क है, इसका मूवमेंट करना है तो कैसे करेंगे। तो चलिए हम आते हैं डेटा पे, आते हैं हम आपके डिस्क पे और इसको बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, क्वेश्चन समझ में आ गया, ठीक है।
तो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। तो सिंपल सा बात है, सेम क्वेश्चन है जो कल, जो बच्चे आज क्लास ले रहे हैं तो कल वाला क्लास भी देख लीजिएगा, ठीक है। टोटल है मूवमेंट, यहाँ एफ सी एफ एस ना करके हम लोग कर देते हैं क्या, यहाँ पे एफ सी एफ एस ना करके हम लोग यहाँ पे लुक कर देते हैं, ठीक है। टाइपिंग मिस्टेक है, आ, लुक का इस्तेमाल करेंगे तो ये क्या करेगा, ये इसके बाद, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब आते हैं, चलिए अगर नेक्स्ट पॉइंट पे आ रहे हैं, अगला पॉइंट क्या है अगर यहाँ पे देखना चाह रहे हैं तो डेटा क्या है, वही कल वाला ही डेटा है, एक बार स्क्रीनशॉट इसका लेना चाह रहे हो तो ले लो, हाँ सबको याद भी होगा। तो हमने स्टार्ट कहाँ किया है, तो मेरा स्टार्टिंग पॉइंट मेरा जीरो है। हम कहाँ तक जाएंगे, तो सर हम जाएंगे, चलो पटना से स्टार्ट किए और गया तक हम चले गए, यानी एक सौ निन्यानवे तक। और पटना से स्टार्ट किए और बीच में, अच्छा ऐसा करते हैं थोड़ा बड़ा डिस्टेंस ले लेते हैं, थोड़ा दिमाग में अच्छा लगेगा, ठीक है। हम पटना से स्टार्ट किए और दिल्ली तक आ गए, पटना से स्टार्ट किए और दिल्ली तक आ गए, बीच बीच में जो जो मिलेगा, ठीक है। तो पटना से स्टार्ट करेगा और दिल्ली तक एक लाइन खींच गया, यहाँ पे थोड़ा बड़ा स्टेशन लेते हैं, छोटा छोटा स्टेशन का नाम याद नहीं रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या क्या था, तो यहाँ पे स्टेशन का नाम था, मान लीजिए कि एक मेरा बारह था, ठीक है, एक मेरा चालीस था, ठीक है, एक मेरा तिरसठ था, यानी जो भी है, प्रयागराज हो गया या फिर आ, क्या क्या प्रयागराज आता है, और बीच में कौन सा स्टेशन आ जाता है, दीनदयाल उपाध्याय आ जाता है, ठीक है, इधर से लखनऊ भी आ जाता है, अपना अपना जो भी स्टेशन है, तो वही सब मान लो कि बीच में है, ठीक है। फिर सिक्सटी फाइव हो गया, ठीक है, ये नाइन्टी सिक्स हो गया, और फिर ये मेरा ए, एक सौ, एक सौ दो था कि एक सौ बाईस था, एक सौ बाईस था, एक सौ बाईस छियानवे, एक सौ बाईस था, एक सौ उनचालीस था, और फिर मेरा एक सौ इक्यासी था, ये मेरा एक सौ इक्यासी था, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे अगर हम काम करते हैं, बिल्कुल जो भी था, अब यहाँ पे था, अब क्या बोलता है कि अगर मान लो स्टार्टिंग पॉइंट 52 है, स्टार्टिंग पॉइंट इसका 52 है, तो 52 से स्टार्ट करेगा, ये 52 से स्टार्ट करेगा, ठीक है, ये 52 से स्टार्ट करेगा यहाँ पे, और क्या करेगा, लास्ट तक जाएगा, ठीक है। तो 52 से इसने हेड मूवमेंट स्टार्ट किया, 63 के पास गया, 63 के बाद 65 के पास जाएगा, 65 के बाद ये 96 के पास जाएगा, 96 के बाद मेरा 122 के पास जाएगा, 122 के बाद ये 139 के पास जाएगा, और 139 के बाद ये मेरा 181 के पास जाएगा, ठीक है। अब ये 181 के पास जब ये चला गया स्टूडेंट, जब ये 181 के पास चला गया, उसके बाद फिर ये क्या करेगा, ये फिर दोबारा घूमेगा, और दोबारा जब घूमेगा यहाँ पे तो ये इन बिटवीन जो मिलेगा सबको सर्विस देगा। तो ये 40 वाले को सर्विस देगा यहाँ पे, ये 40 वाले को, और फिर ये 12 वाले को सर्विस देगा, ये 12 वाले को, ठीक है।
चलिए अब यहाँ पे क्या है देखते हैं। सबसे पहले क्या है, तो ये 63 माइनस 52, ये 65 माइनस 63, ये 96 माइनस 65, ठीक है, ये 122, 122 माइनस 96, ये 139 माइनस 122, ये मेरा one thirty nine, one eighty one minus one thirty nine, ठीक है, ये मेरा 181 माइनस 40 और ये मेरा 40 माइनस 12, ये हो गया। सर आंसर कितना आ रहा है? सर आंसर आपका आ रहा है, अगर मैं आंसर पे बात करता हूं प्यारे स्टूडेंट, तो आंसर मेरा कितना आ रहा है? आंसर मेरा आएगा, आंसर मेरा आ जाएगा तिरसठ में से बारह गया, तीन में दो गया तो एक, छः में पाँच गया तो एक, ग्यारह प्लस ये कितना आएगा, दो आएगा, प्लस छः छः में पाँच गया तो एक, नौ में छः गया तो तीन, प्लस बारह में छः गया तो छः और ग्यारह में नौ गया तो ग्यारह में नौ गया तो चार, प्लस नौ में दो गया तो सात, तीन में दो गया तो एक, एक सौ सत्ताईस, प्लस ग्यारह में नौ गया तो दो, सात में तीन गया तो चार, एक सौ बयालीस, फिर प्लस एक सौ इकतालीस, प्लस दस में दो गया तो आठ और तीन में से गया तो दो, ये हो गया। अब जो जोड़ के आंसर आ रहा है बता दीजिए, ठीक है। अब जो जोड़ के आ रहा है, ठीक है, दोबारा फिर से इसको समझा देंगे, एकदम तरीके से समझा देंगे। पहले इसको सॉल्व करके बताइए कि कितना हुआ है, ठीक है। 46 होगा, छियालीस की जगह कहाँ पे, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बारह में से छः गया तो छः और ग्यारह में से नौ गया तो हाँ, ग्यारह में से नौ गया दो, हाँ ठीक है, छब्बीस होगा बिल्कुल, यस छब्बीस होगा। चलिए ठीक है, अब बताया जाए अगर टोटल देखा जाए तो कितना आ रहा है यहाँ पे, यही इसका है कि 99 तक ये नहीं जाएगा, ये उसी का प्रॉब्लम तो सॉल्व किया, जोड़ के कितना आ रहा है आंसर, तो सारे बच्चे बताइए कितना आ रहा है, ठीक है। तो जोड़ के कितना आ रहा है, तो अगर देखा जाए तो बेसिकली मेरा आठ नौ दस ग्यारह सात अट्ठारह, ग्यारह सात हो गया मेरा अट्ठारह, अट्ठारह उन्नीस बीस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस और एक अट्ठाईस, ये अट्ठाईस हो गया। आ, दो दो चार चार आठ आठ चार बारह, बारह दो चौदह, चौदह छः अट्ठारह, चौदह छः भूल गए ना क्या लिखे थे, फिर से देखते थे। आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह उन्नीस बीस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, कैरी दो, ठीक है, दो दो चार, चार चार आठ, आठ चार बारह, दो चौदह, चौदह और दो सोलह, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, उन्नीस और एक बीस के जीरो, कैरी लिया दो, ठीक है, दो तीन और एक चार, चार सौ आठ आ रहा है, चार सौ आठ आ रहा है, जिसका भी है दो सौ अंठानवे, चार सौ आठ आ रहा है शायद, चार सौ आठ आएगा, ठीक है, चार सौ आठ ये मेरा राइट आंसर, ये मेरा राइट आंसर, ठीक है, चार सौ आठ आ रहा है, जो भी जोड़ना है जोड़ लीजिएगा, ठीक है। One eighty one minus thirty two, अच्छा अच्छा अच्छा, यहाँ पे मतलब एक सौ बयालीस लिखे हैं, ये आप बोल रहे हो ना, एक सौ सत्ताईस, एक सौ उनचालीस, नौ में दो गया तो सात, ग्यारह में नौ गया तो दो, अच्छा अच्छा अच्छा, ये सिर्फ बयालीस है, और ग्यारह में सात में तीन, ये सिर्फ बयालीस होगा। अगर सिर्फ बयालीस होगा तो यहाँ पे सौ घट जाए, एक सेकंड, मैंने कैलकुलेशन में गलती किया है, कैलकुलेशन में गलती की, यहाँ पे सिर्फ बयालीस है, यहाँ पे सिर्फ बयालीस है, यहाँ पे सिर्फ बयालीस है, ठीक है, इसको हटा देते हैं, यहाँ पे सिर्फ बयालीस तो सौ घट जाएगा तो तीन सौ आठ आएगा, सौ घट जाएगा तो तीन सौ आठ, ठीक है, नहीं सौ घट जाएगा तो तीन सौ आठ आएगा, ठीक है। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, कहीं जोड़ घटाव में गलती किए होंगे तो। सिक्सटी थ्री माइनस फिफ्टी टू ग्यारह है, तेरह में तीन में दो गया, छः पाँच ग्यारह, पाँच में तीन गया तो दो, ये सही है बिल्कुल, छः में पाँच गया तो एक, नौ में छः गया तो तीन, बारह में छः गया तो छः, और ये मेरा ग्यारह, ग्यारह में से नौ गया तो दो, ठीक है बिल्कुल, नौ में दो गया तो सात, और तेरह तीन में दो गया, अच्छा तीन में दो गया तो एक, और और एक में एक गया तो जीरो, एक में एक, ये भी गलत है, ये भी गलत, एक में एक गया तो यहाँ पे भी गलत है दोस्तों, ठीक है। तो नौ में से दो गया तो मेरा कितना है, नौ में से दो गया तो मेरा सात, और तीन में से दो गया तो एक, और एक में से एक गया तो जीरो, ठीक है, ये सुधर गया। ग्यारह में से नौ गया तो दो, और सात में से तीन गया तो चार, ये भी सुधर गया, ठीक है। यहाँ है एक सौ, ये तो सही है, ये तो ये आंसर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, ये आंसर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा वो देखते हैं। आठ और एक नौ, नौ दस ग्यारह, ग्यारह सात अट्ठारह, ग्यारह सात अठारह, उन्नीस बीस चौबीस और एक पच्चीस, छब्बीस सत्ताईस और एक अट्ठाईस के आठ, कैरी लगा दो, दो दो चार, चार आठ, आठ चार बारह, एक तेरह, चौदह पंद्रह, सोलह सत्रह अट, सोलह सत्रह अठारह और एक मेरा उन्नीस, ये उन्नीस हो गया और एक एक दो, दो सौ अंठानवे आ रहा है। Two ninety eight is the right answer. बिल्कुल बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं two ninety eight is the right answer, ठीक है, two ninety eight is the right answer. तो राइट आंसर क्या हो गया, तो मेरा टू नाइनटी एट हो गया। अब जैसे कि स्कैन पे अगर हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे स्कैन पे अगर हम बात कर रहे हैं, स्कैन क्या होगा, तो सिंपल सा ये लॉजिक समझिए। अगर मैं स्कैन पे बात कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है। स्कैन पे अगर मैं बात कर रहा हूं, अगर मैं स्कैन पे बात कर रहा हूं प्यारे स्टूडेंट यहाँ पे, तो वो क्या है उसको भी देख सकते हैं यहाँ पे, बिल्कुल। हाँ, ये शॉर्टकट, ये वाला भी शॉर्टकट सही है, ये वाला शॉर्टकट, लेकिन शॉर्टकट पे अभी हम नहीं जा रहे हैं, ठीक है। शॉर्टकट भी सही है कि आप लास्ट वाले को जो इंटरमीडिएट डिजिट दिया इससे माइनस कर दो और लास्ट वाले को फर्स्ट डिजिट से माइनस कर दो, आंसर आ, ये भी सही है। लेकिन थोड़ा सा मुझे वक्त दीजिए, मैं डायरेक्ट वहां पे अभी नहीं जा रहा हूं, ठीक है। शॉर्टकट पे जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा ये मूवमेंट मुझे समझाना जरूरी है, क्योंकि अगर मूवमेंट नहीं समझ में आएगा तो रूल ही नहीं दिमाग में बैठेगा। आप शॉर्टकट भी कर सकते हैं, बिल्कुल you are absolutely right, ये शॉर्टकट भी यहाँ पे चल जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे देखा जा रहा है तो सिंपल सा बात है कि स्कैन का काम करने का तरीका ये होता है, स्कैन का काम करने का तरीका ये होता है कि आप एक हेड से मूवमेंट स्टार्ट किया, सॉरी ये लुक था, ये किस पे काम कर रहा था, ये लुक था। तो लुक का काम करने का तरीका ये होता है प्यारे स्टूडेंट, लुक का काम करने का तरीका ये होता है कि आप इस पॉइंट पे जहां पे आप एक लास्ट एंड तक चले जाइए, ठीक है, लास्ट एंड तक चले जाइए, ठीक है, लास्ट एंड तक चले जाइए और फिर वहां से आप पीछे आइए और इन बिटवीन जितना था उसको आप सर्विस देते हुए आइए। तो 40 था तो 40 का सर्विस और फिर यहाँ तक, ठीक है। इसका एक शॉर्टकट, ठीक है, जो आ, मतलब यहाँ पे इजाद है कि 181 माइनस फिफ्टी करके इसको देखना, बच्चे कह रहे हैं 182 माइनस फिफ्टी प्लस 181 माइनस बारह, ठीक है, क्या आंसर 298 आ रहा है? तो अगर हम देखते हैं तो 11 में से 2 गया तो मेरा 11 में से 2 गया तो 9 और 7 में से 5 गया तो मेरा 11 में से 2 गया तो 9 और 7 में से 5 गया तो 2, 129 और प्लस 11 में से 2 गया तो 9 और मेरा 7 में से 1 गया तो 6, ठीक है, और अगर यहाँ 1 तो 9 9 18, 9 9 18, 6 7 8 1, बिल्कुल ये भी सही है, ठीक है। तो ये इसका शॉर्टकट है, ये इसका शॉर्टकट हो गया, ठीक है। लेकिन मूवमेंट एक बार आप करके जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। नहीं नहीं, आप ये मूवमेंट, लेकिन ये हर जगह इंप्लीमेंट होगा, थोड़ा सा इस पर भी एक प्रैक्टिस करना पड़ेगा तब ये क्लियर होगा, क्योंकि हर स्कैन में इसको लगा के देखना होगा, ठीक है। तो बिल्कुल ये सही आ रहा है यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो ये शॉर्टकट तरीका यहाँ पे इंप्लीमेंट कर, लेकिन मेरा अभी भी यही है कि शॉर्टकट है आपके पास, लेकिन आप इस मूवमेंट को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि मूवमेंट अगर दिमाग में रहेगा तो आप इन बिटवीन अगर कोई स्टेप अगर स्किप आउट कर दे तो भी आप उसको क्रैक आउट कर लीजिएगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे, बहुत सारे बच्चों का क्वेरी आ रहा है कि सर 199 हम क्यों नहीं लिए। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको ये कौन सा तरीका है, ये मेरा लुक है। लुक काम करने का तरीका क्या होता है, अगर मैं बात करता हूं लुक का जो सिनोनिम्स है वो ये बोलता है कि after reaching the last request of the other end, ये इसका जो एल्गो कहता है कि after reaching the last end, हम लास्ट एंड में जब पहुंच जाएंगे, हेड रिवर्स्ड इट्स डायरेक्शन, वहां से यानी कि लास्ट एंड कहने का मतलब है कि अंतिम तक नहीं जाएगा, अंतिम जो रिक्वेस्ट होगा वहां तक जाएगा, अंतिम रिक्वेस्ट होगा वो वहां तक जाएगा, ठीक है। तो ये कहां है, लुक में। वही अगर स्कैन पे अगर हो रहा था तो स्कैन में वो 199 तक जा रहा था, स्कैन में क्या हो रहा था, वो 199 तक जा रहा था, ठीक है। तो स्कैन में 199 तक था जब स्कैन होता, लेकिन है क्या, ये लुक है, ये लुक के प्रॉब्लम को ही सॉल्व कर रहा था। लुक में क्या समस्या बन रहा था कि भाई हमें लास्ट तक मूव करना पड़ता था, लुक में हमें लास्ट तक मूव करना पड़ता था, लुक में हमें क्या करना पड़ता था, लुक में हमें लास्ट तक मूव करना पड़ता था, ठीक है। बिल्कुल डिफरेंट एल्गोरिदम डिफरेंट वे होगा यहाँ पे। तो याद रखिएगा कि चूंकि उसी के प्रॉब्लम को ये सॉल्व कर दिया, ठीक है, उसी के प्रॉब्लम को ये सॉल्व कर दिया, ठीक है, उसी के प्रॉब्लम को ये सॉल्व कर दिया। वो अगर मान लो इन बिटवीन डेटा नहीं भी है तो भी अगर मुझे लास्ट तक अगर मूव करना पड़ रहा है तो जाहिर सी बात है कि वेस्टेज ऑफ टाइम है, सिक टाइम तो ज़्यादा ही आ जाएगा वहां पे। तो ये क्या काम कर रहा है कि जहां तक रिक्वेस्ट है वहीं तक जाओ, आप लास्ट तक नहीं जाओ। उदाहरण के तौर पे अगर आपके अगर आपके समझो पहले ये क्या करता है, एक बार सब चीज़ को पहले रिवाइज करवा देते हैं तो जो भी बच्चे आज भी जुड़े होंगे उनको ये दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है, ठीक है, जो भी बच्चे यहाँ पे भी जुड़े होंगे वो थोड़ा सा यहाँ पे बैठ जाएगा। तो सबसे पहले वन बाय वन अगर रिवाइज करवाते हैं, दिमाग में बैठा लीजिएगा। एफसीएफएस क्या था? एफसीएफएस एक शेड्यूलिंग एल्गोरिथम था जो क्या करता था कि भाई हम जहां एक स्टार्टिंग पॉइंट हमको दे दिया और हमें जो पहले मिला हम उसके पास गए, जो पहले मिला उसके पास गए और काम करते हुए हम लास्ट तक चले, मतलब अंतिम रिक्वेस्ट तक गए, ठीक है। ऐसा जो पहले मिला उसको हम, मतलब जैसा रिक्वेस्ट दिया कि पहले 98 में जाओ, फिर 96 में जाओ, फिर 95, फिर यहाँ जाओ, फिर वहाँ जाओ, जहाँ जहाँ मुझे भेज रहा था वहाँ वहाँ मैं जा रहा था। क्यों? क्योंकि ये बोल रहा है फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, जो पहले आया है उसको पहले दो, ये काम कर लिया। उसके बाद एसएसटीएफ आया। सर एसएसटीएफ क्या बोला? सब में कुछ समानताएं हैं, कुछ कुछ विषमताएं हैं, और वही चीज तो हमें याद रखना है, वही चीज तो हमारे लिए एग्जाम के लिए बनेगा। सॉर्टेड सिक्स टाइम बोल रहा है कि सर आप जहां पे खड़े हैं ना वहां से जो सबसे नजदीक होगा ना सॉर्टेड सिक्स टाइम, जो सबसे छोटा रास्ता होगा पहले वहां जाइएगा। अगर आप 10 पे खड़े हैं तो अगर मान लीजिए आपके पास 5 है, आपके पास 6 है, तो नजदीक कहां पड़ेगा? नजदीक मेरा 6 वाला पड़ रहा है तो हम 6 के पास आए। 10 और 6 का डिफरेंस 4 होता है, 10 और 5 का डिफरेंस 5 होता है, तो नजदीक कौन पड़ा? 6 वाला। तो सबसे पहले हम 6 के पास जाएंगे। तो एसएसटीएफ यही बोल रहा है भाई कि जहां हम जो नजदीक हमें मिल रहा है वहां पे आप चले जाओ, ठीक है, ये पॉइंट बोल रहा है। लो ठीक है सर, कर लिए, ऐसा काम कर लिए। अब मामला आया किसके पास? स्कैन के पास। स्कैन का नाम है स्कैन करना, ठीक है, स्कैन का काम करता है स्कैन करना, यानी कि हम जहां खड़े हैं वहीं से सबको स्कैन करते हुए, और स्कैन करते हुए कहां तक जाएंगे, तो अंतिम ट्रेन का मतलब ट्रेन का जहां फाइनल स्टॉपेज है वहां तक जाएंगे, ठीक है। अगर हमें सवारी मेरे ट्रेन में है या नहीं है, लेकिन अगर मेरा ट्रेन है, अगर मान लो दिल्ली टू मुंबई जा रही है, अगर मान लीजिए कि दिल्ली से पटना से ट्रेन खुली हुई है, पटना से ट्रेन खुली हुई है और मेरा दिल्ली आ रही है, पटना से दिल्ली आ रही है, तो ये स्कैन क्या करेगा कि मान लो पटना से ट्रेन खुली हुई है, आप बैठे हैं प्रयागराज में, और प्रयागराज से ट्रेन जब खुलेगी अंतिम चली जाएगी कहाँ, दिल्ली तक। सारा सवारी मान लो कि यहीं खत्म हो गया, फिर भी ये लास्ट तक जाएगी, फिर भी तो स्कैन करते हुए लास्ट तक जाएगी, ठीक है। स्कैन मतलब लास्ट तक जाएगी, मतलब दिल्ली तक जाएगी, ठीक है। अब जब दिल्ली तक ये पहुंच गया उसके बाद इसको बोलेगा भाई पटना में भी तो कुछ सवारी छूट गया था मेरा, तो ये फिर पीछे से घूम के आएगा और जो जो सवारी यहां मिला था उसको ये सर्विसेज देते हुए आएगा, ठीक है। ये वाला काम तो ये कौन किया, ये स्कैन किया। अब स्कैन बोला कि सर ऐसा काम हो रहा है कि अगर ऐसा हम करते हैं ना तो थोड़ा सा ऐसा होता है कि जीरो मेरा कहीं स्किप आउट हो रहा है, तो उसका सब जवाब आया सर्कुलर स्कैन। सर्कुलर स्कैन क्या किया, ये सर्कल में स्कैन करेगा, यानी कि घूम घूम के स्कैन, एक चीज को दो बार स्कैन करेगा इस तरह। ये क्या कर रहा है कि सर आप यहां से गए ना, यहां से गए लास्ट तक चले गए, ठीक है, दिल्ली तक चले गए ना, ये बोल रहा है कि आप दिल्ली तक चले गए, ठीक है, फिर जब घूम के आइएगा ना आप तो फिर पहले पटना आइए, फिर पटना आइए, उसके बाद जो जो सवारी आ रहा है उसको बैठाइए। ये ये कहने का मतलब बोल रहा है। ये बोल रहा है कि आप जहां पे खड़े हैं, मान लीजिए प्रयागराज से गए तो आप दिल्ली चले गए, दिल्ली से घूम के फिर से पटना आया, और ये क्या कर रहा था कि पटना फिर से घूमने, अगर बीच में मान लो कि पटना से पहले इसको सवारी मिल जा रहा है तो वहीं तक ये काम खत्म कर दे रहा था। तो ये कर रहा था स्कैन और ये कर रहा था सर्कुलर। ये पटना से आया फिर ये घूम के जा रहा था। कल वाली वीडियो देखिएगा, इस पर न्यूमेरिकल भी हम लोग किए थे। अब आते हैं हम लोग लुक पे। सर लुक का क्या काम था? लुक का काम यह था कि ये मूव किया, ये अब क्या हो रहा था कि भाई दिल्ली तक ट्रेन हम जा रहे हैं और मेरे ट्रेन में आ, मतलब ऑडियंस बैठा भी नहीं हुआ और मैं ट्रेन खाली लेके जा रहा हूं। तो ये लुक क्या किया कि हम लुक करेंगे, हम देखेंगे, ऐसे याद रखना, हम लुक करेंगे, हम देखेंगे कि कहां तक हम स्कैन ही करेंगे, लेकिन जहां तक मुझे सवारी मिलेगी मैं वहीं तक कर लूंगा। तो इसको अगर यहीं तक का सवारी मिला तो यहीं तक बैठेगा, यानी यहां से चीजें स्टार्ट किया, यहां सवारी मिला, ठीक है, यहां मिला, यहां तक गया, और फिर ये पीछे रिवर्स आएगा और रिवर्स में इसको जो जो मिलेगा, ठीक है, फिर उसका काम ये करेगा। तो ये इस तरह काम किया। फिर अब ये आगे बढ़ा सर्कुलर लुक, तो सर्कुलर लुक अभी आगे देखें तो यहां तक समझ में आ गया। एक बार सारे बच्चे बोलो कि सर कि यस सर, अब दिमाग में बैठ गया कि एफसीएफएस कैसे काम करता है, एसएसटीएफ कैसे काम करता है। कल और आज वाला वीडियो अगर पूरा देखिएगा तो दिमाग में पूरा आपको बैठ जाएगा, ठीक है। एक बार अश्योर कर दें कि यस सर सही है।
ठीक है, थोड़ा सा वेरिएंट चेंज करना पड़ेगा। अब सारे बच्चों को समझ में आ गया? ठीक है, चलिए समझ के जाने के साथ अगर आपको याद भी हो जाए ना, मेरी क्लास का मतलब ये होता है अगर आपको ये याद भी हो जाए तो मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बैठ गए, कोई बेस्ट नहीं यार, ठीक है, कोई बेस्ट नहीं, सबकी अपनी अपनी विशेषता है, किसी में स्टारवेशन कम हो रहा है, किसी में ज्यादा हो रहा है। ठीक है, चलिए अगर मैं अब आते हैं सर्कुलर पे। सर्कुलर बस कुछ नहीं किया है, क्या किया पहले उस पर हम थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं सर्कुलर पे, तो सर्कुलर क्या करता है वो देखते हैं। ठीक है, सर्कुलर क्या करता है कि head start from the first request at end of the disk and moves toward the last request at the other end, servicing all the request in between. एक से स्टार्ट किया और अदर एंड तक चला गया। ठीक है, पहला तो ये काम किया। दूसरा, आफ्टर रीचिंग द लास्ट, ये लास्ट रिक्वेस्ट तक जा चुका है, उसके बाद यह कर क्या करता है, request the other end have reverse its direction, वहां से फिर ये रिवर्स होगा। ठीक है, अभी आ रहे हैं, अभी कर दूंगा भाई, वो भी दूर कर दूंगा, परेशान मत हो। ठीक है, if in the return to the first request at the starting end without servicing any request in between them. Uh, ये क्या करता है कि लास्ट uh, तक गया और फिर घूम के आया, लेकिन इन बिटवीन किसी को ये सर्विस नहीं देता है। बोले सर ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल हो गया, थोड़ा प्रैक्टिकल समझाइए ना, वो ज़्यादा मजा आता है। ठीक है, चलिए आते हैं प्रैक्टिकल पे। तो प्रैक्टिकल पे क्वेश्चन पे आते हैं। ठीक है, लुक का मामला समझ में आ गया। अब हम करेंगे सर्कुलर लुक के बारे में। अब हम बात करेंगे किसके बारे में, तो सर्कुलर लुक के बारे में। ठीक है, देखो बच्चों, देखो एक मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। आ, एक बच्चे का कहना है, ठीक है, आ, कहने का एक बच्चे का कहना है कि इसमें ड्रॉबैक, ड्रॉबैक इसका यही हो सकता है ना कि मान लो कि जो पहले है उसके लिए वेटिंग टाइम बढ़ जाए, वेटिंग टाइम यहाँ पे इंक्रीज हो सकता है, यहाँ हो सकता है क्या होगा ही, तो और वेटिंग टाइम इस पर इंक्रीज कर जाएगा, वेटिंग टाइम है वो आपका इंक्रीज कर जाएगा, वेटिंग टाइम है वो इंक्रीज कर देगा, ठीक है, वेटिंग टाइम है ये। आज आज मैं पेड में क्लास ले रहा था तो मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं लुक इससे भी क्लियर है। मुझे एक बच्चे ने कहा कि सर मुझे ना वैरायटी करवाइए, मतलब बहुत अच्छी बात है कि आप एस्टेट का बच्चा मेरा क्वालिफाई करके आया है, बहुत अच्छा बोला सर एस्टेट ना आपका वीडियो से क्वालिफाई कर लिए थे, ठीक है बिल्कुल। <clears throat> तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि बच्चे की चाहत क्या है। मैं अपने फ्लो से चल ही रहा था, बच्चे का रिक्वेस्ट मतलब चाहत भी मेरे साथ एंड हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो अब मैं अपने पेड क्लास में, आज ही मैं क्लास ख़त्म करके निकला, उस बच्चे का लाइन मेरे दिमाग में घूम रहा था कि बच्चे ने बोला क्या है। बच्चे ने बोला कि सर हमें क्या चाहिए, मेरे दिमाग में यही है, मेरे दिमाग में यही है कि सर बच्चा को चाहिए क्या, बच्चा को ये चाहिए कि सर टॉपिक अगर पढ़ा रहे हैं हमें वेरिएंटी ऑफ प्रैक्टिस नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो अचानक ये चीज़ मेरे दिमाग में आया और मैं अपना जो अब अब क्या पुराने वाला, अभी एक चार बजे मेरा नया स्टार्ट होने वाला है, छः बजे मेरा एक ऑलरेडी चल रहा है, वहाँ पे मैं अब वीकली नहीं होगा तो मैं टेस्ट ऐड करने वाला हूँ, टॉपिक वाइज दस पंद्रह जो भी है टॉपिक वाइज क्वेश्चन है। मैं जो जब मैं पढ़ा रहा हूँ पेड में तो क्वेश्चन तो करवा ही रहा हूँ, वहाँ पे न्यूमेरिकल टाइप के टॉपिक आ रहे वो तो ही रहा है, लेकिन थोड़ा सा सेल्फ असेसमेंट वाली फीलिंग नहीं आ रही बच्चों को, ठीक है, बच्चों को सेल्फ असेसमेंट वाली फीलिंग। तो एक चीज़ आप एड ऑन होगा, मैं जल्दी उसके बारे में अनाउंसमेंट करूंगा। उस बच्चे की रिक्वायरमेंट मुझे बहुत टच कर गई, ठीक है, शायद वो बच्चा यहाँ पे भी होगा, लाइव पे भी होगा, ठीक है, बहुत मज़ा आया। तो अब मैं आ, अपने क्लासेज में वो चीज़ भी मैं ऐड ऑन करने वाला हूँ। थैंक यू यार, ठीक है, थैंक यू, थैंक यू, ठीक है। मैं भी सोच रहा था यार बच्चा सही बात है कि थोड़ा सा उसको चाहिए कि यार टच में बना रहे, टच में बना रहे, ठीक है, बिल्कुल। छः दोनों में होगा तो दोनों बैच में होगा, ठीक है। वो कैसे होगा मैं थोड़ा सा उस पर थोड़ा सा मुझे टेक्निकल सबसे बात बात करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, करूँगा उसको मैं करूँगा, ठीक है, मैं ये चीज़ देखता हूँ कैसे किया जा सकता है। चलिए आते हैं सर्कुलर स्कैन पे। तो सर्कुलर स्कैन क्या होता है, तो ये मेरा अगर मान लीजिए कि ये मेरा आ, जीरो है, ये जीरो है और ये जीरो से मेरा 199 है, वो जीरो से मेरा 199 है, ठीक है, जीरो से मेरा 199 है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल यार आप परेशान हो। अच्छा आज स्कूल क्लास अच्छा है, आज का क्वेश्चन अच्छा था यार। देखो देखो यार एक बात बताता हूँ, मतलब बहुत सारे बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे होंगे या नॉल पढ़ रहे होंगे। हाँ इन्फॉर्मेशन तो भाई आपको हर जगह अवेलेबल है, गूगल में भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, जो मैं पढ़ाता हूँ आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हो, हर जगह। लेकिन बीइंग ए मेंटोर मेरा क्या दायित्व बनता है? अब ये दायित्व, मेरा दायित्व आपने ये स्टेट में फील किया होगा, जो भी बच्चे या तो ऑफलाइन पढ़ रहे होंगे या ऑनलाइन पढ़ रहे होंगे, ठीक है, ठीक है, जो भी ऑनलाइन या ऑफलाइन पढ़ रहे होंगे, मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपने स्टेट में ये फील किया होगा कि मेरा मोटो वहाँ पे ये बन गया था कि कैसे भी करके बच्चा को हम क्या करें, उस हडल को पार करें। हम मैराथन के थ्रू करें या एक्स्ट्रा क्लास के करके करें, या फिर हम लोग याद होगा कि एक फ्री मॉक टेस्ट सीरीज भी लाए थे बीच बीच में, याद होगा कि फ्री मॉक टेस्ट सीरीज भी एक लाए थे, अगर आपने बहुत सारे बच्चे ने दिया होगा, फ्री होगा या पेड जो भी होगा, नहीं तो ऑल इंडिया करके ऐसा कुछ आया था मेरे, हम लोग ने ऑर्गेनाइज किया था all India mock test series करके। तो कहने का मतलब है कि इंफॉर्मेशन तो है यार, वो तो है, लेकिन अब है कि हमें एक मेंटोरशिप चाहिए। हमें हम कहाँ गलतियां कर रहे हैं ये मुझे कोई एआई टूल्स नहीं बता पाएगा, हमें कौन सा काम करना चाहिए ये कोई एआई टूल्स नहीं बता पाएगा। तो that is the my role, that is the my role. और उस रोल को मैंने स्टेट में जिया, और सिर्फ स्टेट में मैंने किसी भी एग्जाम में उस रोल को मैं जीता हूं। आप होता है कभी कभी कि बहुत ज़्यादा काम जब हो जाता है, थोड़ा सा वर्कलोड आ जाता है, जिस वजह से कभी कभी चीज़ें खराब होने लगती है। लेकिन मैं वो काम, मुझे पता है, मैं एक बीइंग ए टीचर मुझे पता है कि हमें क्या करवाना है, एग्जाम कैसे हो सकता है। अनसर्टेन कुछ हो जाए वो नहीं कहा जा सकता। जैसे bpsc इस बार ने क्या किया कि स्टेट का सिलेबस डाल दिया, तो वो अलग पार्ट है, वो मतलब वो मेरे हाथ में नहीं, किसी के हाथ में भी नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि अब मैं यही मेरा यही दायित्व है कि यार मैं आपको वो वो रास्ता है वो पार करवा दूं, और उसके लिए जो भी करना पड़ता है, जो भी दिमाग में, जैसे बच्चे का ही मुझे कमेंट अच्छा लगता है तो मैं उसी पे काम करना स्टार्ट करता हूँ, ये वाला पॉइंट है। तो this is the important thing, आप साथ बनाए रखिए। मैं मैंने स्टेट में डिसअपॉइंट नहीं किया ना बेटा, तो आगे कैसे कर दूंगा ये बात बोला। तुम ही बच्चे ना आगे जाके बोलोगे कि यार विवेक सर ने पढ़ाया था एंड ऑल that, ये आप ही लोग ने जाके बोलोगे, तो हम कैसे ये काम कर सकते हैं? हमारे पास वक्त है।
ठीक है, वो पेड में ही बता देंगे, पेड में बता देंगे। और एक बात और मैं बता देता हूँ, ठीक है, एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आप लोगों को कि जो पेड वाले बच्चे थे, सॉरी टीआरई थ्री पॉइंट वाले बच्चे थे, लास्ट में जब 40 नंबर का प्रॉब्लम आ रहा था तो हमारे जितने जीए फैकल्टी थे मैं अपने पेड बैच में लाके, ठीक है, अब पेड बैच में जीए वाले सर को मैं अपने बैच में ला ला के गाइड करवा रहा था कि ये चीज़ करवा दीजिए, ये चीज़ करवा दीजिए, ये चीज़ करवा दीजिए, ये वाला पॉइंट। तो ये चीज़ हो रहा था वहाँ पर, आपने लास्ट लास्ट में ये चीज़ करा किया भी जा रहा था, ठीक है। चलिए थैंक यू। जब क्वेश्चन चार चैप्टर का हिल गया ना तो तुमसे ज्यादा मुझे बुरा लगा था। चलिए अगर मैं बात करता हूं यहां पे कि स्टार्टिंग क्या है, यहां 12 से होता है, फिर यहां पे 40 से होगा, फिर क्या 12 था, 40 था, फिर मेरा 63 था, 65 था, ठीक है, 63 था, 65 था, ये वाला पॉइंट था, 63 हो गया, 65 हो गया, 96 हो गया, ठीक है, और 96 हो गया। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे एक सौ बाईस हो गया, ठीक है, एक सौ बाईस हो गया, एक सौ उनचालीस हो गया, एक सौ इक्यासी हो गया, ठीक है, एक सौ। ये क्या कर रहा है स्टूडेंट, ये क्या कर रहा है, ये इसका मूवमेंट कैसा होता है अगर हम बात करते हैं, अगर इसके मूवमेंट पे हम बात करते हैं, ठीक है, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं यहां पे स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट हो गया 52 पे, 52 से स्टार्टिंग पॉइंट पे हो गया, स्टार्ट कहां, 52 से स्टार्ट हुआ, ठीक है, ठीक है, तो 52 से स्टार्ट हुआ और 63 पे गया, 63 से स्टार्ट हुआ, 65 तक गया, 65 से 96 पे गया और 96 पे 122 पे गया, ठीक है, 122 से ये एक सौ उनचालीस पे गया, ठीक है, उनचालीस से एक सौ इक्यासी पर गया, एक सौ इक्यासी पर गया, एक सौ उनचालीस से एक सौ बयासी पे गया, ठीक है, ठीक है। चलिए अगर यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे तो 181 तक गया। अब 181 के बाद क्या हुआ, 181 के बाद पीछे आएगा। अगर हम बात करते हैं ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ गया, 181 के बाद ये पीछे आएगा, लेकिन पीछे आने के बाद ये इन बिटवीन सर्विस नहीं करेगा, ये 112 पर करेगा और 12 के बाद फिर ये 40 पे आएगा, ये ये काम करेगा, ठीक है, 12 के बाद, ठीक है, ये वाला पॉइंट है, ठीक है। हाँ, अदर पेपर का भी है उसमें, ठीक है, अदर पेपर के, ठीक है। चलिए अगर मैं अब बात करता हूँ यहाँ पे अगले पॉइंट पे, चलिए अगले पॉइंट पे अगर यहाँ पे बात करते हैं क्या है, अगर देखा जाए यहाँ पे तो चीज़ें यहाँ पे कहाँ से स्टार्ट हुई, तो ये सिक्सटी, ये मेरा क्या हो गया 63 से 52 पे हो गया, ठीक है, और ये मेरा 65 से 63 हो गया, ये मेरा सिक्सटी, ये मेरा 96 से 65 हो गया, ठीक है, ये मेरा 122 से 96 हो गया, ये मेरा 139 से 122 हो गया, ठीक है, और ये मेरा 181 से 181 से 139 हो गया। और ये फिर क्या होगा अगर लास्ट, ठीक है, ये क्या किया लास्ट में आके, आ, बिल्कुल 183 माइनस 199 हो गया, आ, ठीक है, बिल्कुल। चलिए तो ये क्या किया, वन इक्यासी से आ गया, 181 माइनस ट्वेल्व हो गया, और ये फिर मेरा 40 माइनस बारह हो गया। चलिए अब इसका आंसर क्या होगा मुझे बताइए, ये दोनों का सम, इसका आंसर क्या होगा मुझे कमेंट करके बताइए, इसका आंसर क्या होगा ये मुझे बताइए, ठीक है। हाँ, सी लुक में बस यही होगा कि 112 तक ये घूम के आएगा और उसके बाद ये काम करे, नहीं इसमें भी नाइन्टी, वन नाइन्टी नाइन तक नहीं जाएगा, यही बस उसी का थोड़ा सा अंतर यही है, इसमें भी आपका 199 तक ये मेरा नहीं जाएगा।
ठीक है, ठीक है, तो आंसर सब बोल रहा है कि 326 आ रहा है, तो 326 इसका आंसर है। ठीक है, एक बार सबको फिर से रिवाइज करवा देते हैं जो बच्चे कह रहे हैं कि सर रिवाइज करने की जरूरत है। ठीक है, दो तीन सवाल आ रहा है बच्चों के। ठीक है, जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि इसका यूज़ कहाँ है। इसका यूज़ यही होता है कि हार्ड डिस्क में डेटा रखा हुआ है तो जितना कम से कम हम क्या करेंगे, जाहिर सी बात है कि एक्सेस टाइम तो सबसे रिलेटेड है ना, तो कौन सा डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम का इस्तेमाल करेंगे ताकि मेरा एक्सेस टाइम है वो रिड्यूस हो पाएगा। ठीक, यानी एक्सेस टाइम नहीं कहेगा इसको सिक टाइम रिड्यूस करना इसका होता है, यानी कि जितना भी मेरा सिलेंडर, ये सब क्या है, सिलेंडर है, ये सब मेरा सिलेंडर है, सिलेंडर यानी कि जिसपे ट्रैक रखा गया है, तो किस सिलेंडर में हम कितना जल्दी पहुंच, माने कितना टाइम लगे, हेड मूवमेंट मेरा कम करना ना मेरे भाई, हेड मूवमेंट यानी कि हेड जितना बार घूम रहा है, हेड जितना बार घूम, हेड का काम क्या है, हेड घूम रहा है, डेटा को रीड और राइट कर रहा है, डेटा को रीड और राइट कर रहा है, हेड का तो यही काम है। तो कहने का मतलब यही होगा, इसका मेन एजेंडा यही है कि हम लोग सिक टाइम को कम, सॉरी हाँ, सिक टाइम को कम करना है ताकि मेरा एक्सेस फास्ट हो पाए, यही इसका मकसद होता है। ये उसी प्रकार से है जैसा कि हम लोग प्रोसेस शेड्यूलिंग में काम करते हैं कि वहाँ मकसद क्या होता है कि सीपीयू का हाईली हम लोग ये कर सके, बिल्कुल सीपीयू का हम लोग हाई रिस्पॉन्स कर सके, बिल्कुल। अब यहाँ पे शॉर्टकट वाला भी तरीका यहाँ पे इंप्लीमेंट हो जाएगा, जैसे कि अगर बोला जाए कि 181, 181 माइनस 52, 181 माइनस 52 प्लस 181 माइनस बारह में आ रहा है ना स्टार्टिंग पॉइंट, हाँ 12, तो ये 12 जोड़ के देखिएगा माइट बी कि वही आंसर आएगा। ठीक है, चलिए, तो ये पूरा हो गया, ये पूरा हो गया, ठीक है, ठीक है, ये आपका पूरा का पूरा हो गया, ठीक है, ये पूरा का पूरा हो गया किसका, तो इसके बारे में आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए, तो this is all about the, ये सारा डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम है जो हमने आपके साथ चर्चा किया, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको दिमाग में बैठ गया होगा। ठीक है, अब आते हैं बैक टू टॉपिक। तो अभी आपको मैंने दोबारा सब एक बार फिर से रिवाइज करवा देते हैं कि क्या क्या चीज़ें थी। तो स्टूडेंट हमारे पास अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास 1 2 3 4 5 6 था यहाँ पे, ठीक है, हाँ वो स्टार्टिंग पॉइंट दिया रहेगा, स्टार्टिंग पॉइंट दिया रहेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो मैं आपको बता देता हूँ, एफ सी एफ एस जो पहला मिलेगा उसका काम पहले करेगा, एस एस टी एफ जिसका जो सबसे नियरेस्ट रहेगा, जो सबसे नियर नियरेस्ट रहेगा, चालीस माइनस बारह नहीं किए क्या? अच्छा हाँ, चालीस माइनस बारह भी तो होगा, सॉरी, आ, ये फिर यहाँ जितना घूम रहा है ना, बावन से एक सौ इक्यासी गया तो एक सौ इक्यासी और प्लस मेरा चालीस माइनस बारह भी होगा, क्योंकि ये वाला भी जितना बार ये घूमता है ऐसे ऐसे, जितना बार ये घूम रहा है उसके बीच का डिफरेंस, ठीक है, हाँ ठीक है, तो ये तीनों होगा। चलिए तो ये हो गया आपके बारे में। आ, बिल्कुल बिल्कुल, ये स्टार्टिंग पॉइंट आपका गिवन होगा, स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, ये पॉइंट हो गया। अब आते हैं, तो जैसे कि मैंने बताया एफसीएफ है जो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पे काम करेगा, एसएसटीएफ जो सबसे नियरेस्ट रहेगा उस पर काम करेगा, स्कैन क्या करेगा, स्कैन करते हुए लास्ट तक जाएगा, अंतिम तक, दिल्ली तक चला जाएगा। सर्कुलर स्कैन क्या करेगा, फिर वहां से बैक आएगा और ठीक है फिर जीरो तक यहाँ पे फिर आएगा। लुक क्या करेगा, लास्ट तक नहीं जाएगा, जो मिलेगा वहीं तक जाएगा। और सर्कुलर लुक क्या करेगा, तो सर्कुलर लुक कहने का मतलब है कि फिर रिवर्स आएगा और रिवर्स में आके फिर ला-, मतलब एलिमेंट जो होगा उसको सर्विस करेगा, लेकिन ये जीरो तक नहीं जाएगा। सर्कुलर स्कैन आपका जीरो तक नहीं जाएगा, ठीक है, ये याद रखिए। स्टार्टिंग बारह से आएगा, मतलब जो फर्स्ट पॉइंट आएगा वहां तक आएगा, फिर वो रिड्यूस करके आगे बढ़े। तो ये सब आपका हो गया सर्कुलर स्कैन के बारे में, समझ में आ गया। स्कैन जो लास्ट तक जाता था, सर्कुलर स्कैन लास्ट तक जाता था, फिर रिवर्स आता था और स्टार्टिंग पॉइंट में जाता था और फिर वहां से वो जितने रिमेनिंग था उसको सर्विस देता था। और आपका लुक क्या करता था, लुक आपका एंड एलिमेंट तक जाता था और फिर रिवर्स आता था ये, ठीक है, ये काम हो गया इसका, इन बिटवीन को सर्विस देता था। और सर्कुलर स्कैन क्या कर रहा है कि एंड नोड तक जाएगा, फिर रिवर्स आएगा और फिर बैक करेगा, लेकिन ये जीरो तक नहीं जाएगा। समझ में आया? एक बार सारे पॉइंट बोलो कि yes sir. Consider the following table of arrival time and burst time for the uh, three process P0, P1, P2. हमारे पास हमारे पास तीन प्रोसेस हैं, एक P0 है, एक P1 है और P2 है, ठीक है। उसके अराइवल टाइम गिवन है और उसका बर्स्ट टाइम गिवन है। बर्स्ट टाइम कहने का मतलब होता है उसके एग्जीक्यूशन टाइम को हम लोग बर्स्ट टाइम कहते हैं। Execution time equal to known as a burst time. तो अब यहां पे क्या बोला जा रहा है कि process P0, P1, P2 होगा, अराइवल टाइम 0, 1, 2 होगा और बर्स्ट टाइम सात तीन सात दिया होगा, ठीक है। आपको करना क्या है, अगर मैं बात करता हूं आपको करना क्या है, ठीक है, सोलह सौ रुपये के आसपास आपको बैच मिल जाएगी, ठीक है। करना यही है प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपको बताता हूं हमें निकालना क्या है, primitive scheduling job first scheduling का इस्तेमाल करके हमें एवरेज आ, हमें एवरेज वेटिंग टाइम निकालना है, हमें एवरेज वेटिंग टाइम निकालना है, ठीक है। चलिए हमें निकालना है क्या, एवरेज वेटिंग टाइम निकालना है। चलिए अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, अगर यहां पे देख पा रहे हैं कि दोस्तों अगर वेटिंग टाइम बराबर होता है क्या, वेटिंग टाइम बराबर होता है टर्न अराउंड टाइम, सॉरी हाँ, वेटिंग टाइम बराबर हमारा क्या हो जाएगा, अगर हम बात करते हैं टर्न अराउंड टाइम, ठीक है, turn around time minus burst time, अगर ये हम निकाल दे तो मेरा एक्चुअल वेटिंग टाइम निकल जाएगा, ठीक है। वेटिंग टाइम बराबर क्या होता है, turn around time minus burst time होता है, समझ में आ गया, ठीक है। तो ये दो तीन चीज हम लोग लेके चलेंगे यहाँ पे।
तो जैसे मैंने क्या बोला कि turn around time minus burst time equal to मेरा वेटिंग टाइम। अब मुझे यहां पे क्या गिवन है, मेरे पास यहां पे बस टाइम गिवन है, मेरे पास क्या नहीं गिवन है, तो मेरे पास गिवन नहीं है तो टर्न अराउंड। अब मेरे को टर्न अराउंड टाइम निकालना पड़ेगा। जब हमें टर्न अराउंड टाइम निकालना पड़ेगा तो मुझे टर्न अराउंड टाइम का फॉर्मूला भी पता होना चाहिए। तो टर्न अराउंड टाइम बराबर क्या होता है, टर्न अराउंड टाइम बराबर क्या होता है, तो कंप्लीशन टाइम माइनस अराइवल टाइम। आपको ज्यादा कुछ मतलब बहुत ज्यादा इसको कंफ्यूजन मत कीजिएगा, बहुत ज्यादा इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा मामला को, बहुत तरीके समझिएगा क्वेश्चन बोला है क्या। क्वेश्चन ये बोला हमें कि सॉर्टेड जॉब का इस्तेमाल करके, प्रिमिटिव सॉर्टेड जॉब्स फर्स्ट का इस्तेमाल करके आपको करना है क्या, तो आपको एवरेज वेटिंग टाइम निकालना है। ठीक है दोस्तों, अब मुझे इतनी जानकारी होनी चाहिए कि अगर मैं पूछता हूं कि वेटिंग टाइम बराबर क्या होता है तो आपको यह पता होना चाहिए कि वेटिंग टाइम बराबर आपका turn around time minus burst time होता है, ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है सर, पता है, ये इतना याद करना पड़ेगा। जब आपने ये याद कर लिया कि turn around time minus burst time, आपके चार्ट में बस टाइम गिवन है, आपको क्या नहीं गिवन है, तो अगर हमें गिवन क्या है, हमें क्या नहीं गिवन है, तो हमें गिवन नहीं है हमारा, तो हमारा टी ए टी नहीं, टर्न अराउंड टाइम नहीं गिवन है। अब टर्न अराउंड टाइम बराबर क्या होता है, तो टर्न अराउंड टाइम बराबर होता है completion time minus arrival time. चलिए अब बच्चे कहना चाहते हैं हम स्टेट क्वालिफाई कर रहे हैं सर, पचहत्तर नंबर आ रहा है सर जी, वेरी गुड, बहुत बहुत बधाई है आपको। ठीक है सर, bpsc क्लास कब से 4.0 की क्लास, एक बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, वो खत्म होने मतलब अभी चलेगी क्लास उसमें, और, और नया बैच है वो छह तारीख से स्टार्ट, पुरानी बैच ऑलरेडी 18 तारीख से चल रही थी, नई बैच है वो छह अगस्त से स्टार्ट होने वाली है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे और सारी चीजों को बात करते हैं। तो ये दो चीजें हो गए। अब यहाँ पे मुझे क्या है, मुझे अराइवल टाइम भी मेरा गिवन है, अराइवल टाइम भी मेरा गिवन है। ठीक है, क्या नहीं गिवन है, तो मुझे कंप्लीशन टाइम है वो मेरा गिवन नहीं है। इसका शॉर्टकट भी, भी बात करेंगे। ठीक है, अब इसका कंप्लीशन टाइम मुझे फाइंड नहीं, अब कंप्लीशन टाइम हम कैसे निकालें, तो कंप्लीशन टाइम निकालने के लिए हमें ड्रॉ करना पड़ेगा गैंट चार्ट। हमें ड्रॉ क्या करना पड़ेगा, तो हमें गैंट चार्ट ड्रॉ करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अब यहां पे गैंट चार्ट ड्रॉ करते हैं। गैंट चार्ट में सबसे पहला देखते हैं कि क्या मेरे चार्ट में गिवन है। सबसे पहला चार्ट में दिया है मेरा अराइवल टाइम, अराइवल टाइम यानी जीरो। गाड़ी अभी स्टार्ट ही भी नहीं हुई, जीरो अगर है यानी कि अराइवल टाइम कहने का मतलब है कि जब कोई प्रोसेस रैम के पास जब आता है तो उसको अराइवल टाइम कहते हैं। ठीक है, जब कोई प्रोसेस रैम पे जब पहली बार आता है उसको क्या कहते हैं, उसको अराइवल टाइम कहते हैं। तो ये मेरा जीरो टाइम पे क्या हुआ, तो आ गया रैम में आके बैठ गया। तो जीरो टाइम पे क्या कोई प्रोसेस आके बैठ रहा है, अब हम चार्ट जाके चेक कर रहे हैं तो मुझे पता चल रहा है पी जीरो है वो आके बैठा हुआ है, यानी कि पी जीरो आके बैठ गया है यहाँ पे। ठीक है, अभी तक गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हुई है। ठीक है, ठीक है, अभी गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हुई है, अभी गाड़ी स्टार्ट होने वाली है और मेरा जीरो पे आ गया और गाड़ी आके बैठ गई। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट पे जैसे हम आगे बढ़े, अब क्या आया कि वन, ठीक है, अराइवल टाइम अगला वन दिया है तो वन यहां पे लिख दिया। अब गाड़ी स्टार्ट हो गई और वन जैसे स्टार्ट हुआ तो क्या हुआ, P1 आके काम किया। अब P1 कितना काम करेगा वो देखिए, चूंकि ये प्रिमिटिव है तो एक बार में ये पूरा काम खत्म करके आगे बढ़ेगा, ठीक है, एक बार में ये पूरा खत्म करके आगे बढ़ेगा। समझ में आ गया। अब सिंपल सा बात है कि लेकिन यहां पे एक लॉजिक हम लोग ये देख सकते हैं कि P0 मेरा सात यूनिट काम किया होगा, यानी एक यूनिट इसका छह यूनिट अभी रिमेनिंग होगा। अब देखो P1 आ गया, वन पे मेरा P1 आ गया। अब क्या है मेरे को ये देखना है, चूंकि मुझे क्या करना है, सॉर्टेड जॉब फर्स्ट हुआ है, सॉर्टेड जॉब फर्स्ट इसको हम लोग कहते हैं, एसजेएफ इसको हम लोग कहते हैं, सॉर्टेड जॉब फर्स्ट। तो अब यहां पे ये मुझे देखना है कि किसका काम सबसे छोटा है। तो जब वन तक हम आ गए, यानी कि P0 और P1 में अगर हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो सबसे छोटा कौन मिल रहा है, सबसे छोटा मुझे P1 मिल रहा है। वन तक मेरी गाड़ी चली और वन तक जब गाड़ी मेरी चली तो सबसे छोटा टाइम क्या आ गया, तो सबसे छोटा टाइम मेरा आ गया है P1 का। P1 को कितना काम करना है, तो P1 को काम करना है मेरा तीन यूनिट। तो चूंकि प्रिमिटिव तो ये एक बार सारा ये काम खत्म कर देगा, यानी कि वन से स्टार्ट किया और तीन पे खत्म किया, यानी कि चार इसका कंप्लीशन टाइम हो गया। तो इसका चार आपका क्या हो गया, तो चार आपका कंप्लीशन टाइम हो गया, दैट इज कॉल्ड, खत्म हो गया यहाँ पे। अब मामला आगे बढ़ेगा, ठीक है, हाँ यार सीक्वेंस तो अलग अलग होगा ना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब मेरे पास क्या है, तो जीरो से चार तक मेरी गाड़ी जा चुकी है, यानी कि मेरा, और जब जीरो से चार तक आ चुकी है तो मेरा रेडी क्यू में क्या है, मतलब मेरा रैम में क्या है, तो रैम में मेरा P0 भी आके बैठा हुआ है, P1 तो काम खत्म करके निकल गया, और उसके बाद P2 भी आ गया, और P2 को कितना काम करना है, तो P2 को सात यूनिट काम करना है। P0 को छह यूनिट काम रिमेनिंग रह गया है और P2 को मेरा सात काम करना है। चूंकि P2 का अराइवल टाइम दो दिया है, समझिएगा पहले, P2 का अराइवल टाइम दो दिया हुआ है, तो अब हम गाड़ी जीरो से चार तक हो चुके हैं तो दो भी आके बैठ गया होगा ना। जीरो से चार तक में जितना भी प्रोसेस है, जैसे कि P0 का जीरो था वो भी आके बैठ गया होगा, P1 का एक ही था ये भी आके बैठ गया होगा, P2 का दो ही है तो ये भी आके बैठ गया होगा। तो इस वजह से यहाँ पे क्या हुआ कि जीरो से चार के बीच में इतने प्रोसेस आके बैठ गए, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे सॉर्टेड जॉब फर्स्ट देखना है कि कौन सा काम सबसे पहले है। तो अगर देखते हैं कि P0 और P2 को अगर कंपैरिजन करते हैं, सबसे छोटा कौन है, P0 है। तो P0 यहां पे अपना काम कंप्लीट करेगा, ठीक है। अब P0 का काम कितना रिमेनिंग बच गया था, छह। अब बहुत सारे बच्चों को क्वेश्चन आ रहा है सर ये छह कैसे हुआ? बेटा P0 को टोटल सात काम करना था, ठीक है, P0 को टोटल सात काम करना था, पी जीरो को टोटल सात काम करना था और एक स्टेप यहां तक कर चुका था ना, एक यहां पे काम कर चुका था, तो रिमेनिंग उसका छह ही काम बच गया है ना, ठीक है। ए, एक तो आपका एक ही, thank you thank you, ठीक है, ए रिमेनिंग तो उसका छह ही काम बच गया ना, इसीलिए यहां पे छह लिखा गया है, ठीक है। तो ये मेरा हो गया जीरो से लेकर चार तक का काम ये हो गया। अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट पे। तो अब पी अब पी जीरो को काम कितना करना था, छह, तो चार बचा है छह, यानी कि ये दस, ये दस तक ये काम खत्म करेगा। ये क्या करेगा, तो ये आपका दस तक करेगा। उसके बाद मामला आगे बढ़ा, ठीक है, हाँ, उसके बाद मामला आगे बचा क्या, बस पी टू ही बचा। अब पी टू ही बचा यहां पे, पी टू जब यहां पे बचा तो P2 पे अगर हम बात करेंगे, P2 पे हम बात करेंगे तो P2 का सात है, दस सात ये सत्रह हो गया, दस और सात ये सत्रह हो गया। तो ये कैसे आया, समझ में आया, समझ में आ गया। चलिए अब है कि सर कंपैरिजन कैसे किए, फिर से एक बार बता दिए। हुआ क्या है कि हमें सॉर्टेड जॉब, अच्छा माइक से आवाज खराब हो रहा है, एक सेकंड किशन रुक जाओ। तो यहां पे अगर हम बात कर रहे हैं तो मेरा क्या है, सॉर्टेड जॉब फर्स्ट पे ये इसको काम करना है, सॉर्टेड जॉब फर्स्ट पे इसको काम करना है। कौन सा, जब जो सबसे छोटा होगा उसका काम पहले होगा। तो सबसे पहले मेरा कुछ नहीं काम हुआ है, जीरो है, मेरी गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हुई है, जीरो का समय, लेकिन जीरो में ही पी जीरो आ पी जीरो नाम प्रोसेस आके एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर दिया था। तो कुछ नहीं तो कम से कम इसको एक यूनिट तक तो काम करवाना ही पड़ेगा ना, एक तक जाना होगा क्योंकि अगला अराइवल यहाँ पे मेरा पी वन है। अब हम छोटा कैसे मानेंगे, कंपैरिजन करना पड़ेगा, कंपैरिजन के लिए कुछ तो होना चाहिए। तो कंपैरिजन के लिए क्या है, तो जीरो पे मेरा कौन सा प्रोसेस आया था, तो जीरो पे जीरो अराइवल टाइम पे मेरा पी जीरो आया था, और ये पी जीरो आया और फिर अगला जो अराइवल टाइम था वो वन था। वन पे कौन आया, वन पे मेरा पी वन आया। अब क्या है कि पी जीरो मेरा जीरो पे आया और एक काम करके आगे बढ़ गया, तो इसका रिमेनिंग काम छह ही बचा। अब छह इसका बचा है, तीन इसका बचा है, तो दोनों में छोटा कौन है, दोनों में छोटा कौन है, दोनों में छोटा मेरा है वो मेरा है पी वन छोटा है, क्योंकि पी वन का सबसे छोटा काम है। तो सबसे पहले पी टू वन को यहां एग्जीक्यूट कर दिए। पी वन को कितना काम करना था, पी वन को तीन यूनिट काम करना था, इसलिए वन से स्टार्ट किए तीन तक गए, यानी कि चार तक इसका काम खत्म हो गया। That is cool. अब मामला आगे बढ़ा, अगला कौन सा आ गया, अगला मेरा पी जीरो आ गया, अगला मेरा पी जीरो आ गया। अगर हम पी जीरो पे अगर बात करते हैं दोस्तों, अगर हम पी जीरो पे यहां पे बात करते हैं तो अगला क्या है, अब चार तक आ गया। अब जब चार तक गाड़ी चली है तो पी जीरो भी आ चुका है, पी वन भी आ चुका है और पी टू भी आ चुका है, ठीक है, क्योंकि सबका अराइवल टाइम इसके बीच का ही है।
पी जीरो तो काम, पी जीरो का काम रिमेनिंग छह रह गया है, पी टू, पी वन अपना काम खत्म करके निकल भी जा चुका है और पी टू का सात काम रह गया। अब छह यहां पे है और सात यहां पे है, तो कौन सा छोटा हो गया? छोटा कौन सा हो गया? तो पी जीरो छोटा है ना, छह इसको जोड़ रहे यही छोटा है, तो इसका काम पहले होगा, इसीलिए मैंने यहां पे पी जीरो को किया। अब पी जीरो को चार में मिला है और छह इसका काम है, तो चार और छह कितना हो गया? दस। तो पी जीरो मेरा दस पे आके खत्म हुआ। अब क्या बचा? पी टू ही बचा। पी टू को दस में मिला है और खत्म हो रहा है, इसको चाहिए टोटल सात, तो दस और सात कितना होगा? सत्रह होगा। तो ये चार्ट कैसे बना समझ में आ गया? ठीक है, एक बार सारे बच्चे thank you Ajay ji, thank you, thank you, बहुत बहुत अच्छा। तो ये लॉजिक समझ में आ गया सबको कैसे आया। तो ये जो आपको गिवन है ये समझिए, अगर मैं बात करता हूं यहां पे तो बेसिकली क्या है, ये पी जीरो जो मेरा है, पी जीरो का कंप्लीशन टाइम क्या हो गया? पी जीरो कहां खत्म हुआ है? दस में। तो पी जीरो का कंप्लीशन टाइम हो गया मेरा दस, ठीक है। पी वन का कंप्लीशन टाइम कितना है? तो पी वन कहां खत्म हुआ है? तो पी वन मेरा चार में खत्म हुआ है, तो कंप्लीशन टाइम इसका हो गया चार, जहां पे अंत हुआ है वो उसका कंप्लीशन टाइम हो गया। पी टू कहां खत्म हुआ है? तो पी टू मेरा सत्रह में खत्म हुआ है, तो ये इसका सत्रह हो गया। अब मुझे एक बार सारे बच्चे बता दीजिए कि ये कंप्लीशन टाइम कैसे निकला, ये समझ में आया कि नहीं? ये कंप्लीशन टाइम आया कैसे, ये मुझे समझाइए। समझ में आ गया? सारे बच्चे अश्योर करेंगे यस सर कंप्लीशन टाइम कैसे आया, ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। ठीक है, बस सारे बच्चे एक वन बाय वन समझते हैं ना। ये सॉर्टेड जॉब फर्स्ट था, इसी तरह एफ सी एफ एस आ सकता है, बिल्कुल देख सकते हैं बेटा, क्यों नहीं देख सकते हैं, ठीक है, वेरी गुड। अब कंप्लीशन टाइम आपको जब पता चल गया तो बाकी सबका फॉर्मूला तो आपको पता ही है, बाकी सबका फॉर्मूला तो आपको पता ही है, आप तुरंत कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, जब आपको कंप्लीशन टाइम पता हो चुका है, जब आपको कंप्लीशन टाइम पता हो चुका है प्यारे बच्चों, तो हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है, हमें निकालना है क्या? हमें निकालना है कंप्लीशन टाइम, आपको निकालना है turn around time. Turn around time, turn around time बराबर क्या होता है? तो टर्न अराउंड टाइम बराबर होता है completion time minus arrival time. तो दस में से जीरो गया तो कितना बचा? इसका दस, इसका कंप्लीशन टाइम दस हो गया, टर्न अराउंड टाइम हो गया। ये चार इसका कंप्लीट हुआ था, आया था एक, तो चार में एक गया तो इसका तीन हो गया, ठीक है। ये सत्रह में कंप्लीट किया था, आया था दो में, तो सत्रह में दो आ गया तो कितना हो गया? सत्रह में से दो गया तो यानी कि पंद्रह, ठीक है। सत्रह में दो आ गया, ये गिवन है तीन, ये क्वेश्चन में गिवन है वैल्यू, ठीक है।
थैंक यू। तो ये पॉइंट हो गया यहाँ पे। अब ये लॉजिक समझ आया कि 10 3 17 कैसे आया। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे कि सर अब निकालना है वेटिंग टाइम। वेटिंग टाइम बराबर आपने क्या पढ़ा है, turn around time minus bus time, ठीक है। तो 10 में से 7 गया तो कितना हुआ, तो 3 हुआ। 3 में से 3 गया तो कितना हुआ, 0 हुआ। 15 में से 7 गया तो कितना हुआ, 15 में से 7 गया तो 8 हुआ। ये मेरा 8 हुआ, ठीक है। तो ये मेरा टोटल आ गया सबका वर्स्ट टाइम, ठीक है। फॉर्मूला याद रखिएगा कि आपका वेटिंग टाइम आपको निकालने के लिए बोला था, वेटिंग टाइम बराबर होता है turn around time minus bus time, ठीक है। बस टाइम आपका गिवन है, टर्न आपको टर्न अराउंड टाइम निकालना पड़ेगा। टर्न अराउंड टाइम बराबर होता है completion time minus arrival time, ठीक है। अब कंप्लीशन टाइम हम कैसे निकालें, तो हर प्रोसेस का गैंट चार्ट जहां पे फिनिश हुआ है वो उसका कंप्लीशन चार्ट हो गया है, ठीक है। एक बार और बता दीजिए सर, दो बार नहीं चार बार बोलो, चार बार बताएंगे, ठीक है। अब हमें क्या निकालने बोला, हमें अगर ऐसा भी पूछा जा सकता था कि सर आप मेरे को ना P1 का वेटिंग टाइम बताइए, हमें ना P2 का वेटिंग टाइम बताइए, यहां मुझे एवरेज निकालने बोला है, तो सबको जोड़ देंगे, चूंकि तीन प्रोसेस है तो तीन से डिवाइड कर देंगे तो तीन तिया नौ, 3.67 समथिंग आपका ये आएगा। समझ में आया? एक बार सारे बच्चे बोलो। अब एक का है कि सर 10 ये कैसे आया, ठीक है बता देते हैं। देखो देखो अतुल, P0 कहां खत्म हुआ है, P0 मेरा 10 में खत्म हुआ। P0 अगर यहां से स्टार्ट के लिए एंडिंग लाइन कहां है P0 का, P0 का एंडिंग लाइन 10 में है, इसीलिए इसका कंप्लीशन टाइम 10 हो गया। P1 का एंडिंग लाइन कहां है, P1 का एंडिंग लाइन 4 है, इसीलिए यहां पे 4 हुआ है। P2 का एंडिंग लाइन कौन है, P2 का एंडिंग लाइन 17 है, इसीलिए यहां पे 17 हुआ है। अब समझ में आ गया? अब समझ में आ गया? बोलो यस सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसका एक जुगाड़ और लगाते हैं, ठीक है, एक जुगाड़ और लगाते हैं। जुगाड़ क्या लगाना है वो मुझे देखने दो, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, एक जुगाड़ लगाने की कोशिश मैं कर रहा हूं। P0 है ना, तो चार दस, रुक जाओ, दस है, P0 दस में कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। दस में से सात, यानी कि बात बराबर है, हाँ बात बराबर है, चलो ठीक है, समझ में आ गया। सर बीएससी दो year physics plus MCA two eligible for hundred percent eligible, TRE के लिए तो bpsc के लिए एलिजिबल हो ही, ठीक है।
ठीक है, वेरी गुड। तो ये आंसर समझ में आ गया, तो हमें जो निकालना ये निकाल, तो ये एवरेज है तो एसजे पे ये बेस था। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आज सिर्फ न्यूमेरिकल लेके आए हैं, आज सिर्फ न्यूमेरिकल लेके आए हैं, बनाइए। In a system with a 32 bit address, how many unique address can be the system head? ठीक है, ठीक है, चलिए पूछा ये गया है, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे पूछा ये गया है प्यारे स्टूडेंट कि अगर ये सिस्टम पे अगर बत्तीस सिस्टम बिट एड्रेस है तो यूनिक एड्रेस टोटल कितना हो सकता है, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, यूनिक एड्रेस आपका कितना हो सकता है ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, ये आपसे पूछा गया यूनिक एड्रेस कितना हो सकता है। चलिए वेरी गुड। तो इसमें ज़्यादा कुछ हो हल्ला था नहीं। अगर 32 बिट है यहाँ पे तो यूनिक एड्रेस टोटल कितना होगा, तो 2 का पावर 32, बिल्कुल सारे, ठीक है, 50%। तो राइट आंसर कितना हो गया स्टूडेंट, तो 2 का पावर 32, 2 टू द पावर 32, ठीक है, ये इसका हो गया सिस्टम है 2 to the power 32 bit address हो गया। ठीक है, चलिए अब आते हैं दूसरे पॉइंट में। यहां तो डायरेक्ट आप ऐसे बना दिए। अगला question, if a system using paging with page size of 4 KB, कोई ऐसा सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है हमारे पास, बच्चियां 60%, बच्चियां 40% में क्वालिफाई हो जाएंगे और बच्चे हैं वो 50% में क्वालिफाई हो जाएंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन पे आते हैं स्टूडेंट। अगला जो क्वेश्चन है उस पर अगर हम बात करते हैं कि कोई ऐसा पेज है जिसमें मेरा क्या है, पेज साइज है वो आपका 4 के बी है, पेज साइज है वो आपका 4 के बी है पहला। How many pages can fit two G B virtual address में कितना पेज यहाँ पे प्रैक्टिस से दूर होगा बेटा, वो चीज प्रैक्टिस से दूर होगा। ठीक है, चलिए तो सिंपल सा बात है, क्या पूछा गया है कि how many virtual, how many pages, तो पेजेस कितना होगा, तो पेजेस कितना होगा अगर हम नंबर ऑफ पेजेस बराबर कितना होगा, नंबर ऑफ पेजेस बराबर number of pages, number of pages equal to कितना होगा, तो यहां पे होगा virtual, how many page can fit to, तो virtual memory space, total virtual memory, total virtual memory address space by each page size, each page size, ठीक है। तो total virtual memory address space कितना है, तो वो अगर हम बात करें total virtual memory address space कितना है, तो दो जीबी है। तो टू जीबी बराबर चार केबी करना है, दो जीबी बराबर चार केबी करना है। अब इसको इक्वलिटी में लाना पड़ेगा, हमें इक्वलिटी लाना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो अगर यहां पे बात कर रहे हैं दो जीबी, अगर एक में लाएंगे तो टू इंटू दो का power K B M B G B, दो का पावर तीस हो जाएगा, और नीचे कितना होगा, फोर लिखा हुआ है ना, तो फोर इंटू टू का पावर कितना है के बी, तो दो का पावर दस होगा, ठीक है। अब इसको अगर सॉर्ट आउट करते हैं तो ये दो का पावर इकतीस हो जाएगा, और ये हो जाएगा दो का पावर दस और दो का पावर दो, यानी कि दो का पावर बारह हो जाएगा। अब क्या है, इसको डिवाइड करेंगे तो इकतीस माइनस बारह होगा, तो इकतीस माइनस बारह होगा, ठीक है। इकतीस माइनस बारह तो ग्यारह में दो गया तो नौ हो गया, और दो में से तो यानी कि क्या हो गया, टू का पावर उन्नीस बाइट हो जाएगा। टू का कहीं ऑप्शन में नहीं है, तो आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ द अबव हो जाएगा, ठीक है। सब तुक्का लगा देता है, सब तुक्का लगा दिया, हर बच्चा तुक्का लगा के आगे बढ़ जाए, श्री राम तुक्का लगा के आगे बढ़। भाई कैलकुलेट तो कर लो कि क्या जा रहा है। आंसर आपका नन ऑफ द अबव जा रहा है, आंसर आपका नन ऑफ द अबव जा रहा है। देखो आंसर आपका नन ऑफ द अबव जा रहा है, ठीक है। चलिए ये हो गया यहां पे। अब आते हैं दूसरे को, यहां समझ में आ गया, ठीक है। उनतीस कैसे होगा रे, दो का पावर बारह है तो उनतीस कैसे हो जाएगा, उन्नीस होगा ना, कुछ भी बोल देते हो, ठीक है, वेरी गुड। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये आ रहा है कि सर सरकार ने ये घोषणा करी है कि छब्बीस हजार वैकेंसी है, तो ये छब्बीस हजार वैकेंसी कब के लिए है? प्यारे स्टूडेंट, अगर मैं बात करता हूं छब्बीस हजार वैकेंसी के लिए, तो पूरे अभी रिक्तियां हैं बिहार में, छब्बीस हजार कंप्यूटर टीचर की नियुक्ति होनी है। वो टीआरई 4.0 में ले, टीआरई 5.0 में ले, लेकिन छब्बीस हजार रिक्रूटमेंट करेगा। आपको ये मैं कह देता हूं कि आपकी नौकरी होगी लेकिन कल ही हो जाएगी, ये पॉइंट, ये गल, ये गलत है। जो बच्चे आज टीआरई 2.0 के बाद जो ज्वाइनिंग किए हैं, उन्होंने 2019 में स्टेट या 20 में स्टेट क्वालिफाई किया था, तीन साल वेट किया तब आज नौकरी मिला है। कोई भी स्टेट गवर्नमेंट की नौकरी मिलती है तो थोड़ा सा उसमें पेशेंस रखना पड़ता है। तो हमारे लिए खुशी की बात यह है कि छब्बीस हजार पोस्ट हमारे लिए हैं, ठीक है। ये अगर शिक्षा मंत्री ने बोला है तो कुछ तो कहीं से सोच समझ के ही बोला होगा।
कि छब्बीस हजार पोस्ट हैं हमारे पास, तो आज ले कल ले आपकी वहां पे वैकेंसी आएगी। अगर ये अगले एक दो साल में अगर नौकरी नहीं ले पाए बीइंग ए कंप्यूटर टीचर, तो फिर जब गेट बंद हो जाएगा उसके बाद मुश्किल। छब्बीस हजार अगर रिक्रूटमेंट हो गया, समझ रहे हो, फिर कितना समय बाद आएगा, सो ये मुश्किल है उसके बाद। तो जितना हो सके थोड़ा सा त्याग करो, समर्पण करो, लड़ो झगड़ो जो करो, लेकिन आप इसका ले लो, ठीक है, ठीक है, ओके अमन कर दूंगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे, ठीक है। A process require 5 MB of physical memory if the page size is uh, page size is 1 KB, ठीक है, uh, how many pages are needed to be store the process, ठीक है, ये भी ये भी बहुत आसान है, ठीक है। If a process required 5 MB physical memory, कोई प्रोसेस है, कोई प्रोसेस है, ठीक है, उसको चाहिए एग्जीक्यूट करने के लिए पाँच एम बी रैम चाहिए, पाँच एम बी रैम उसको चाहिए, ठीक है, पाँच एम बी रैम उसको चाहिए। If the page size is एक के बी, अगर मान लीजिए हर प्रोसेस में पेज साइज है, पेज साइज जो जा रहा है, पेज साइज जो जा रहा है वो मेरा कितना जा रहा है, वो मेरा वन के बी जा रहा है, ठीक है। तो how many pages are needed to store the, कितना पेजेस चाहिए उस प्रोसेस को स्टोर करने के लिए, ठीक है। तो बस वही है, डिवाइड करना यहाँ पे भी होगा। तो पाँच एम बी बटे वन के बी, पाँच M B by one K B होगा, पाँच M B by one K B. Sir कैसे करेंगे पाँच M B by one K B, चलिए सर करते हैं।
ठीक है। तो पाँच एम बी अगर लिखते हैं तो पाँच को एम बी में लिखना है तो टेन का पावर कितना होता है, के बी में दस होता है, एम बी में बीस होता है, टेन का पावर बीस होगा और बटे मेरा वन इज टू टेन का पावर दस होगा, के बी है तो मेरा दस होगा। अब आंसर क्या आ रहा है यहाँ पे, तो आंसर एक दस से ये दस खत्म हो जाएगा, यानी कि फाइव इंटू सॉरी टेन नहीं दो होगा, सॉरी फाइव इंटू टू का पावर, ठीक है। तो अगर देख पा रहा हूं तो फाइव इंटू टू का पावर ट्वेंटी बटे टू का पावर टेन, ये ये खत्म हो गया, तो फाइव इज टू टू का पावर टेन हो गया। टू का पावर टेन मतलब होता है एक हज़ार चौबीस होता है, एक हज़ार चौबीस है तो ये मेरा हो गया पाँच हज़ार एक सौ बीस हो गया, पाँच हज़ार एक सौ बीस is the right, five hundred, ठीक है, पाँच हज़ार एक सौ बीस is the right, यानी कि ये हो गया। अब है कि हो सकता है यूनिट में आपको बिट दिया रहे, हो सकता है यूनिट में आपको बाइट दिया रहे, हो सकता है कि किलो बाइट दिया रहे, हो सकता है कि मेगा बाइट दिया रहे, कुछ भी दिया रहे, आप उसको इजीली कर सकते हैं, ठीक है। बस आपको क्वेश्चन से ही आपको आंसर निकालना पड़ेगा, ठीक है। लगभग भी दिया रहेगा तो पाँच हज़ार, अगर लगभग भी दिया रहता तो पाँच हज़ार होता, क्योंकि एक रूल है जो थोड़ा सा आपको लगभग वाला रूल है जो थोड़ा सा मैं चाहूंगा कि आपको याद करवा दूं। होता है क्या ये समझो, लगभग वाला भी कभी कभी आंसर देता है, ठीक है। तो ये रूल आपने सुना होगा, हम लोगों ने बहुत बार ये पढ़ा भी है कि अगर हम बात बोलते हैं कि केबी, ठीक, थोड़ा सा इसको लिखवा ही देते हैं अगर दिमाग में रह जाएगा, ठीक है। अगर हम लोग बोलते हैं केबी, तो केबी हमारा होता है, एमबी हमारा होता है, केबी है, एमबी है, अगर हम बात करते हैं जीबी है, ये हम टीबी है, उसके बाद हम बात करते हैं पीबी है, उसके बाद हम बात करते हैं ईबी है, उसके बाद हम बात करते हैं जेडबी है, KB MB GB TB PB B ZB, ठीक है। जेडबी के बाद मेरा वाईबी होता है और वाईबी के बाद मेरा ब्रोंटो होता है, ठीक है, ब्रोंटो होता है, और उसके बाद ब्रोंटो, उसके बाद मेरा जी ऑफ होता है। केबी का मतलब मेरा एक हज़ार चौबीस बाइट होता है, केबी का मतलब एक हज़ार चौबीस बाइट मेरा होता है, ठीक है। एमबी बराबर मेरा क्या होता है तो एक हज़ार चौबीस केबी होता है, ठीक है, एक हज़ार चौबीस केबी होता है, ठीक है। इसका बराबर एक हज़ार चौबीस एमबी होता है, ठीक है। अब यही सब आपको पता है, ये सब आपको पता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। अगर इसी को हम लोग लिखना चाहें अगर, तो इसको लिख सकते हैं दो का पावर दस बाइट, इसको लिख सकते हैं दो का पावर बीस बाइट, ये तो हम लोग लिखते ही हैं, दो का पावर तीस बाइट, ये मेरा हो गया दो का पावर चालीस बाइट, ठीक है, दो का पावर चालीस बाइट, ये मेरा हो गया दो का पावर पचास बाइट, ठीक है, ये मेरा होगा दो का पावर साठ बाइट, ठीक है, ये मेरा हो गया दो का पावर सत्तर बाइट, ठीक है, ये मेरा हो गया दो का पावर अस्सी बाइट, ठीक है, ये मेरा हो गया दो का पावर नब्बे बाइट, और ये मेरा हो गया दो का पावर सौ बाइट, ठीक है। ये तो हो गया एक्चुअल वैल्यू। अगर अगर हम अप्रॉक्स पे बात बोलते हैं तो 1024 को हम लोग लिख सकते हैं लगभग 1000, ठीक है, और 1000 को हम लिख सकते हैं 10 का पावर 3 यानी 1000। उसी प्रकार ये मेरा 10 का पावर 6, ये इसके लिए 10 का पावर 6, इसके लिए 10 का पावर 9, ठीक है, इसके लिए 10 का पावर 12, ठीक है, इसके लिए 10 का पावर 15, ठीक है, इसके लिए 10 का पावर 18, इसके लिए 10 का पावर 21, इसके लिए 10 का पावर 24, इसके लिए 10 का पावर 27, इसके लिए 10 का पावर 30। तो ये लगभग होता है, ये एक्चुअल होता है, ठीक है, ये लगभग होता है ये। तो कभी-कभी अगर मान लो कि 5120 ना लिख के अगर 5000 भी लिखा रहेगा तो आपका वही होगा आंसर, ठीक है। तो डिपेंड करता है क्या क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए यही आप समझ में आ गया। एक बार सारे बच्चे बोलो कि यस सर दिमाग में बैठ गया, कोई दिक्कत नहीं। एक बार सारे स्टूडेंट बोलो कि यस सर बैठ गया दिमाग में, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। In a system 64 bit addressing and 4 K pages, what is the maximum number of page? ठीक है, चलिए 64 बिट एड्रेसिंग है और 4 के बी पेज साइज है, ठीक है, तो ये भी डायरेक्ट, तो टोटल नंबर ऑफ एड्रेसिंग पे आ, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ एड्रेसिंग को हम डिफाइन कर देंगे, ठीक है। देखो आ, बहुत सारे स्टूडेंट हमारे साथ पढ़ते हैं, ठीक है जी, बहुत का तो मुझे नाम भी याद हो गया है। अभी रिसेंटली एक बच्चा है जो नीचे लिखा है, नाम उसका मैं लेना पसंद करूंगा, एहतिशाम अहमद, ठीक है। वो बच्चा पेड में भी पढ़ता है, यूट्यूब में भी पढ़ता है, और मतलब जैसे कि राज कमल भी पुराने स्टूडेंट, राज पटेल भी पुराने स्टूडेंट है, ये सब हमारे पुराने अभिषेक हैं, पुराने स्टूडेंट हैं। लेकिन रिसेंटली एक बच्चा जुड़ा है हमारे साथ, इतिशाम अहमद, ठीक है। मैं उसको जानता नहीं, बस उसके कमेंट से आइडिया मेरे को लगता है कि वो लड़का ना बहुत सीरियस है, बहुत मतलब होता है ना कि अवेटेड है, यार मुझे ये चाहिए। मैं उसके पेड में बहुत फालतू, मतलब उसका इधर उधर मैं क्लास कभी कभी होता है कि लेट भी होता है क्लास, तो उससे रिलेटेड उसका कोई कमेंट, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं कि सर क्लास आपने लेट किया, बिल्कुल आप भी, आप बहुत सारे हैं, मतलब उस बच्चे को मैं कहूँगा यहाँ पे ठीक है। आ, तो बेसिकली यहाँ पे मैं यही कहूँगा उस स्टूडेंट के बारे में कि कभी क्लास आगे पीछे भी होता है, कभी उन्नीस बीस भी होता रहता है, ह्यूमन बीइंग है, लेकिन उससे रिलेटेड उस बच्चे का कमेंट कभी नहीं आता कि सर आप क्लास लेट आए, सर ये हो गया। To the point, to the question, question doubt है उसको वो दस बार पूछ लेगा, इधर उधर की बातें नहीं करता। तो मतलब बहुत कम ऐसे बच्चे हम देखते हैं कि मतलब इस तरह से होता है कि नहीं यार जो जरूरत है उसी से हम काम करेंगे। तो वो बड़ा इंप्रेसिव लगा उस लड़के का मुझे। यहाँ भी है, वो पेड़ पे भी है, शायद होगा भी, ठीक है। तो ये वाला पार्ट है यहाँ पे, बिल्कुल यस यस, बहुत सारे स्टूडेंट है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, वो बच्चा रिसेंट जुड़ा है। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं, इस क्वेश्चन पे बात करता हूँ यहाँ पे। In a system with 64 bit addressing and 4 KB page size, what is the maximum number of page system that can be addressed? ठीक है, ओके बिल्कुल यार बहुत। तो अगर मैं बात करूँ चौंसठ बिट एड्रेसिंग है, 64 बिट है, 64 बिट है एड्रेसिंग है हमारा, 64 बिट एड्रेसिंग हो गया, ठीक है, and 4 K B page size है, 4 के बी पेज साइज है। तो क्या होगा, बस वही होगा, नंबर ऑफ पेज के लिए क्या होगा, तो 64 यानी कि 2 का पावर 64 और बटे 4 के बी यानी कि 4 के बी पेपर साइज है। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो 2 का पावर 64, 2 का पावर 64 अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अगर मैं देखता हूँ यहाँ पे कि अगर 4 के बी यानी कि 2 का पावर 2 और के बी का मतलब क्या होता है, के बी का मतलब हज़ार होता है, यानी 2 का पावर 10 होता है। तो 2 का पावर चौंसठ बटे 2 का पावर 22, 2 का पावर सॉरी 12, ठीक है, चौंसठ और 12, चौंसठ और 12 आ गया। जब चौंसठ में 12, ठीक है, थैंक यू. तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ यहाँ पे, तो ये चौंसठ है, चौंसठ में अगर मेरा 12 चला गया, 4 में 2 गया 2, 6 में 1 गया तो 5, तो ये 52 हो गया, 2 का पावर 5 यानी कि 52, option number C is the right. ठीक है, वेरी गुड। ठीक है, कुछ कुछ स्टूडेंट यहाँ पे ऐसे हैं जैसे कि आशुतोष हो गया, या फिर मैं बात करता हूँ अतुल हो गए, या राज कमल हो गए, या फिर राज पटेल हो गए, ऐसे कुछ स्टूडेंट हैं जिनके बारे में जैसा होता है ना कि भाई मैं उसको घर की चाबी भी दे के जा सकता हूँ, ठीक है, घर की चाबी भी दे के जा सकता हूँ, मतलब इतना, मतलब उन लोग कंसिस्टेंसी है उन लोग के अंदर। ये पाँच छः नाम मैंने लिया, मेरे को पता है ये नाम मुझे पेड़ में भी दिखता है, यहाँ भी दिखता है, तो इस तरह की है वो।
ठीक है, तो चौसठ यहां पे दिया है कि इन अ सिस्टम है, याद होगा कि बत्तीस बिट का हम लोग कैसे निकालते हैं, ठीक है, बत्तीस बिट का हम लोग कैसे निकालते हैं ये हम लोग बताया था फर्स्ट क्वेश्चन में। तो फर्स्ट क्वेश्चन से लेकर और लास्ट क्वेश्चन को ऐड करके फिर ये बनाया है, ठीक है, दो क्वेश्चन को ऐड करके ये बनाया गया है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया सबको। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है, what is the average turn around time of process P two. अब यहां पे प्रोसेस P2 का निकालना है, ठीक है, प्रोसेस P2 का निकालना है। यहां पे अगर मैं बात करता हूं, assume primitive priority scheduling policy, further assume lower number of priority is higher priority. Lower number जिसका है उसकी, यानी कि ये दो है वो सबसे बड़ा प्रायोरिटी है, दो है सबसे, दो का पावर इकतीस और दो का पावर बारह कैसे होगा सर ये बता दीजिए। कहाँ पे बेटा, कहाँ पे दो का पावर इकतीस और दो का पावर कहाँ, ये वाला कौन सा दो का पावर इकतीस, कहाँ किए दो का पावर इकतीस, ये वाला। अरे मेरे यार ये दो का पावर एक हुआ, तीस और एक जोड़ेंगे तो इकतीस होगा। ये दो चार को लिख सकते हैं, दो का पावर दो और गुने दो का पावर दस, तो दस और दो बारह होगा, पावर माइनस हो जाता है, ये भी तो पता है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, ढूंढिए इसका। यस यस, बहुत सारे स्टूडेंट हैं ऐसा। देखो आप लोगों के सिलेक्शन में मेरा योगदान मात्र 10 से 20 परसेंट होगा, बाकी 80 प्रतिशत आप हैं। कोई भी टीचर ये क्लेम नहीं कर सकते हैं कि हम लोग की यार हम हम आपका सिलेक्शन करवा दिया, ये हम नहीं कह सकते हैं, ये हम नहीं कह सकते कि हमने आपका सिलेक्शन करवा दिया, ठीक है। हाँ, आपके सिलेक्शन में मेरा कंट्रीब्यूशन, मैं हमेशा यही बोलता हूँ कि आपके सिलेक्शन में मेरा कंट्रीब्यूशन रहेगा। मैं कितना भी चिल्ला चिल्ला के मर जाऊंगा, अगर आप करोगे नहीं तो काम नहीं। तो 20 प्रतिशत, दस बीस प्रतिशत मेरा योगदान, बाकी 80 प्रतिशत आपका योगदान, ठीक है। कोई भी टीचर नहीं बोल सकते यार कि हम ये कर सकते हैं। एक कंटेंट दे देना या फिर आपको मेंटोर कर देना दस बीस प्रतिशत, बाकी अस्सी प्रतिशत आप हैं।
चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन के सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्या क्वेश्चन पूछा गया? क्वेश्चन अगर देखा जाए यहाँ पे तो क्वेश्चन ये पूछा गया है कि एवरेज टर्न अराउंड टाइम निकालना है हमें, टर्न अराउंड टाइम निकालना है। प्रिमिटिव है और प्रियोरिटी शेड्यूलिंग है। जब प्रियोरिटी शेड्यूलिंग होगा, और ये भी बोला है कि जो सबसे छोटा है वो उसकी प्रियोरिटी हाई होगी। तो चलिए अगर मैं देखता हूं यहाँ पे, तो सबसे पहला पॉइंट अगर ये देखना पा रहे हैं यहाँ पे, तो ये आपका जी आ, क्या है, सबसे पहले क्या बोला गया, जिसकी प्रियोरिटी है, तो अराइवल टाइम कहीं कि हाँ अराइवल टाइम जीरो है, तो जीरो अराइवल टाइम में कौन सा प्रोसेस आ रहा है, तो जीरो अराइवल टाइम में मेरा P1 आ रहा है। जीरो अराइवल टाइम में मेरा कौन आ रहा है, तो मेरा P1 आ रहा है, ठीक है। चलिए भाई, तो जीरो में आपका P1 आ गया। अब जाहिर सी बात है कि अगला अराइवल वन है। अगला अराइवल कौन है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला अराइवल, एक सेकेंड, जीरो का अराइवल कितना है, जीरो का है। उसके बाद अगर मैं देखता हूं तो उसके बाद आ, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, सुनो मेरी बात को आराम से समझो पहले, ये क्वेश्चंस क्या कहना चाह रहा है पहले तरीके से इसको पहले समझाते हैं, फिर आपने बना दिए, ठीक है ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट ये समझिए कि आपका क्या है कि जीरो पे, जीरो पे, जीरो मतलब कुछ नहीं, गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हुई और काम आके बैठा हुआ है। तो जीरो पे मेरा P1 आया और वो कितना काम कर रहा है, तो उसको 10 यूनिट का टाइम है, लेकिन अगला अराइवल टाइम मेरा वन है, तो एटलीस्ट वन साइकिल तक तो हम जाएंगे ही। अब वन साइकिल तक जब हम गए हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है, जब वन साइकिल तक हम गए हैं, अब मेरे को ये क्या है, यानी अभी तक तो कुछ काम नहीं हुआ था, बात समझिएगा पहले, अभी तक कुछ काम नहीं हुआ था। यहां पे अगर हम बात करते हैं, क्या बोला है भाई, यहां पे प्रियोरिटी शेड्यूलिंग पे काम करना है, यहां पे सॉर्टेड जॉब फर्स्ट पे नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं यहां पे सॉर्टेड जॉब फर्स्ट काम नहीं करेगा, यहां पे क्या काम करेगा, तो प्यारे स्टूडेंट यहां पे आपका काम करेगा, जिसमें मैं बात करता हूं वो ये होगा कि आपको ये देखना है, आपको ये यहां पे समझना है प्यारे स्टूडेंट कि आपको प्रियोरिटी किसकी हाई है। तो क्या बोला है कि जो जितना छोटा नंबर उसकी प्रियोरिटी हाई है।
तो यहां पे सबसे पहले P1 का काम होगा, यहां पे अराइवल टाइम पे नहीं, किस पे करना है तो प्रियोरिटी पे कंसिडरेशन करना है, ठीक है, प्रियोरिटी पे। तो सबसे छोटा किसका है, सबसे छोटा P1 का है। तो P1 आया और इसको कितना काम करना है, तो P1 को चार यूनिट, P1 का काम कितना, सॉरी P4 का काम कितना है, तो P4 को काम करना है चार। तो एक में आया और चार में काम खत्म कर लिया, तो ये मेरा P4 यानी कि पांच ये हो गया, ठीक है। जीरो से अब आपको बहुत सारे दिमाग में ये आएगा कि सर आप यहां पे ही क्यों नहीं P1 को खत्म कर दिए। बेटा P1 को जीरो मतलब कुछ नहीं हुआ है, बस गेट मेरा खुला भी नहीं हुआ था, तो एक आदमी आके मेरे गेट में, हम जैसे गेट खुले तो कम से कम उसको तो अंदर कर लेंगे, इसीलिए उसको एक साइकिल हम बढ़ा दिए, ठीक है। यही उसमें भी होता हुआ था, समझ में आ गया। जीरो है ना इसका अराइवल टाइम, जो अभी तक गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुई, गाड़ी बंद है, गेट बंद है, मेरा गेट बंद है और एक प्रोसेस आके बैठ गया अंदर, ठीक है, ये वाला सीन है। अब जब हम गेट खोल दिए यानी कि वन पे जब हम आ गए, तब मुझे देखना है कि भाई किसकी प्रियोरिटी सबसे छोटा है, तो इसकी प्रियोरिटी सबसे छोटा है, यानी कि नंबर क्या बोला है कि जो सबसे lower number is a higher priority, यानी कि जिसका नंबर सबसे कम है उसकी प्रियोरिटी हाई होगी, तो यानी P4 का काम पहले होगा। अब आगे बढ़ते हैं, अब किसकी प्रियोरिटी है, तो P4 के बाद अब हम देखते हैं P1 की प्रियोरिटी है। P1 का एक काम हो चुका था, ठीक है, P1 का एक काम हो चुका था यहां पे, तो ठीक है जीरो से एक सेकेंड, ठीक है, एक सेकेंड, एक रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ठीक है। अब आते हैं P1 पे, तो P1 का कितना काम रह गया, तो अगर हम, अच्छा ये क्या है, प्रिमिटिव बोला, चलो ठीक है कोई बात नहीं। तो P1 एक काम कर चुका है तो 9 बचा होगा, तो P1 कितना हो गया, तो 5 और 9 5 14 हो गया, इसका 14 हो गया, ठीक है। P1, हाँ अराइवल टाइम एक पे P1 ही है, तो P1 से पहले P2 आया। अभी अराइवल टाइम से यहाँ पे प्रियोरिटी को कंसंट्रेशन कर रहे हैं, ठीक है। अब अगला क्या है दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं अगला कौन है, तो अगला P2 का हो गया। P2 को कितना काम करना है, तो P2 को काम करना है मेरा, आ, P2 को काम करना है ए, एक, तो चौदह एक पंद्रह हो गया। फिर मेरा क्या बचा, P3 बचा। P3 को काम करना है मेरा कितना, तो P3 को काम करना है मेरा चार, तो पंद्रह पंद्रह और चार उन्नीस हो गया, ये उन्नीस हो गया, ये सबका खत्म हो गया, ठीक है, ये सबका खत्म हो गया, ठीक है, ठीक है, एक पे मेरा उन्नीस। अब है कि पूछा क्या गया है कि मुझे निकालना है टर्न अराउंड टाइम निकालिए P2 का। तो टर्न अराउंड टाइम बराबर क्या होता है, completion time minus arrival time. तो P2 कहाँ है, पंद्रह में, तो पंद्रह माइनस वन यानी कि चौदह होगा। पंद्रह माइनस वन यानी कि चौदह होगा। चौदह इज द राइट आंसर. क्या अभी भी समझ, P2 का हमें निकालना है, P2 का टर्न अराउंड टाइम। हमें क्वेश्चन में क्या बोला है कि P2 का आप टर्न अराउंड टाइम निकालिए। तो टर्न अराउंड टाइम बराबर क्या होता है, completion time minus arrival time. P2 कब कंप्लीट हुआ है, P2 पंद्रह में कंप्लीट हुआ। आया कब था, आया वन में था। वो अराइवल टाइम वन दिया है ना, तो पंद्रह में से वन गया तो चौदह हो गया, खत्म कहानी। सर P4 तो चार पर आया है, तो एक पर P4 कैसे स्टार्ट हुआ? समझो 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 हुआ क्या है। यहां पे अराइवल टाइम पे नहीं बोला, ये बोला है कि जिसकी प्रियोरिटी, प्रियोरिटाइजेशन देखना है, यहां पे अराइवल पे नहीं बोला। आप जैसे गाड़ी स्टार्ट किए, आप वन यूनिट तक गए, तो अब देखना है कि इन सब में, इन सब में किसकी प्रियोरिटी है। आप अब एक काम करते हैं, ठीक है, एक चक्कर और ले लेते हैं, ठीक है, एक चक्कर और लेते हैं, रुक जाओ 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 रुक जाओ, एक तक चक्कर और ले लेते हैं, रुक जाओ। हम्म, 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 हम्म। आपको यहां पे इसको कंसिडर नहीं करना बेटा, आपको इसको नहीं है, आपको इस पे देखना है, प्रियोरिटी पे, प्रियोरिटी पे देख, क्योंकि ये क्या है, ये प्रियोरिटी शेड्यूलिंग पे करना है, ये प्रियोरिटी शेड्यूलिंग पे करना है, ठीक है। किसकी प्रियोरिटी सबसे छोटा होगा उसका काम पहले होगा, इसीलिए यहां पे ये कंसिडरेशन नहीं हुआ। अब समझ में आया, लॉजिक समझ में आया? दोबारा बताते हैं प्यारे बच्चों, ये एक शेड्यूलिंग एल्गोरिथम है जहां पे किसी एक स्पेसिफिक का हमें क्या निकालना है, तो टर्न अराउंड टाइम निकालना है। टर्न अराउंड टाइम निकालेंगे कैसे, अगर मुझे कंप्लीशन टाइम पता होगा, कंप्लीशन टाइम कैसे निकालेंगे, गैंट चार्ट निकालेंगे। चूंकि ये प्रियोरिटी शेड्यूलिंग एल्गोरिथम है तो प्रियोरिटाइज वाइज यहां पे हम करेंगे, जिसकी प्रियोरिटी सबसे कम होगी उसका काम पहले होगा, ठीक है। जिसकी प्रियोरिटी सबसे कम होगी, प्रियोरिटी किसका कम है, इसका सबसे पहले तो इसका काम पहले होगा, फिर उसके बाद इसकी प्रियोरिटी, उसके बाद काम इसका होगा, उसके बाद, तो ये प्रियोरिटाइजेशन पे बेस्ड है ये, ठीक है। अराइवल पे नहीं था, ये प्रियोरिटाइजेशन पे था, इसीलिए, ठीक है। एक दो क्वेश्चन और करेंगे, ठीक है, हाँ हाँ चलिए, ठीक है।
तो ये हो गया इसके बारे में। और कुछ question, if a disk has a transfer rate 5 megabyte per second and a seek time of 10 microsecond, what is the maximum data transfer rate achieve in 1 second? ठीक है, एक सेकेंड में कितना data transfer, no overhead and continuous data transfer. तो सिंपल सा बात बोला गया है, आ, ठीक है, आ, रात 8 बजे ये क्लास होती है, रात 8 बजे ये क्लास होता है, लिखा हुआ है वहां पे, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूं, अगर कोई if a disk has a transfer rate 50 MB per second है, 50 एमबी पर सेकेंड है और सिक टाइम उसका है वो 10 माइक्रो सेकेंड दिया हुआ है, 10 माइक्रो सेकेंड है वो उसका सिक टाइम दिया हुआ है। अगर हम बात करते हैं तो मैक्सिमम डेटा ट्रांसफर रेट जो है इसका, मैक्सिमम डेटा ट्रांसफर रेट जो हमारा है वो मेरा एक सेकेंड एज्यूमिंग है, नो ओवरहेड है। तो हमसे ये पूछा गया है कि पर सेकेंड कितना डेटा ट्रांसफर, पर सेकेंड कितना डेटा ट्रांसफर करेगा, पर सेकेंड कितना डेटा ट्रांसफर करेगा, ये आपसे पूछा गया। क्या होगा राइट आंसर? सारे बच्चे कह रहे हैं more than one of the, बेटा क्वेश्चन में ही आंसर लिखा हुआ है 50 एमबी पर सेकेंड, 50 एमबी पर सेकेंड, सीक टाइम कुछ भी दिया रहे, डायरेक्ट आंसर क्या लिखा हुआ है, आंसर लिखा हुआ 50 एमबी पर सेकेंड। तो एक सेकेंड में 50 एमबी ही तो ट्रांसफर करेगा, बिना कैलकुलेशन का ये निकलेगा, कुछ करना ही नहीं था यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कुछ करना ही नहीं था, ठीक है, यहाँ पे कुछ करना ही नहीं था, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपका था, ठीक है, ठीक है, तो ये याद रखिए, that is the right answer. अब आते हैं, बिल्कुल क्वेश्चन ही आंसर है ना, हम छोड़ देते हैं, बाकी कैलकुलेशन का रूल साइड करें, डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर है। चलिए मजा आया, 50 एमबी पर सेकंड लिखा हुआ है तो 50 एमबीपीएस ही तो होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, in a virtual memory system which are the following statement. Virtual memory system में कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है? वर्चुअल मेमोरी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है? Very good evening student, very good evening. Virtual memory system के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपसे पूछा गया, what will the right answer, ठीक है। चलिए बिल्कुल डेटा जैसा दिया होता, अभी ना डेटा अगर जैसा दिया तो उस पर हम लोग काम करते हैं। डेटा ट्रांसफर रेट क्या होता है, total data by time, total transfer rate by time, यही हम लोग बात करते हैं वहां पे, ठीक है। सिक टाइम का यूज वहां पे करेंगे नहीं, यहाँ पे कोई जरूरत ही नहीं है। चलिए एक बिल्कुल। तो ये क्वेश्चंस क्या पूछा गया स्टूडेंट, अगर इस पे हम देख पा रहे हैं क्या पूछना चाह रहा है ये question. In virtual which of the following system is correct. The सबसे पहले वर्चुअल मेमोरी होता है, virtual memory address space in larger than the physical memory, the physical address space larger than the virtual memory, virtual directly access physical memory, virtual memory वो डायरेक्टली एक्सेस करेगा फिजिकल मेमोरी, या फिर कौन सा स्टेटमेंट होगा यहाँ पे जो सही होगा, which the right answer. ठीक है, चलिए अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन ये पूछा था कि कोई डिस्क है तो डिस्क मेरा क्या बोल रहा है कि 50 एमबीपीएस पर, से, पर सेकेंड पे ये डेटा ट्रांसफर किया जा रहा है, सीक टाइम 10 माइक्रो, यानी कि एक ट्रैक को ढूंढने में जो समय लग रहा है वो 10 माइक्रो सेकेंड लग रहा है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, व्हाट इज द मैक्सिमम, किस डेटा ट्रांसफर रेट से करेगा कि एक सेकेंड में कितना डेटा ट्रांसफर कर सकता है, हाईली कितना ट्रांसफर कर सकता है। तो भाई ये क्वेश्चन में ही आंसर दिया है ना, 50 एमबी पर सेकेंड, सीक टाइम की जरूरत नहीं पड़े। हाँ ऐसा होता कि एक सीक को अचीव करने में इतना टाइम लगता और पर सीक इतना डेटा ज्यादा, अगर ऐसा लिखा था कि पर सीक टाइम में 50 एमबी का डेटा लेता है या पर सीक टाइम में पर 100 एमबी का डेटा, तब हम सीक से उसको डिवाइड करते, ठीक है। इससे मिलता जुलता और भी कोई क्वेश्चन है जो डायरेक्ट हम लेके आ जाएंगे, उसको हम सॉल्व कर रहे होंगे। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन पर तो कुछ चीजें थी नहीं यहाँ पे। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे, वर्चुअल मेमोरी के बारे में पूछा गया है, सिंपल सा याद रखिएगा। तो पूछा गया है कि in which of the following statement is correct, तो virtual address larger than the physical memory, क्या फिजिकल मेमोरी से ज्यादा बड़ा होता है वर्चुअल मेमोरी, या फिर हमसे ये पूछा गया है, क्या हो गया भाई, कुछ गड़बड़ चल रहा है क्या यहाँ पे। चलिए तो थोड़ा सा यहाँ पे बात करते हैं। तो virtual memory system which of the statement the virtual address space larger than the physical memory, बिल्कुल। तो पहला ही स्टेटमेंट यहाँ पे है, वो अगर मैं बात करता हूं क्या हो गया, कुछ बात है क्या, तुम लोग फालतू का डिस्कशन क्यों क्या कर रहे हो? तो अगर यहाँ पे देखा जाए दोस्तों तो एक्चुअली क्या होता है कि एक्चुअल जो फिजिकल मेमोरी स्पेस होता है एच उससे तो ज़्यादा ही होता है मेरा वर्चुअल मेमोरी, उससे तो ज़्यादा ही है। तो that means मेरा ऑप्शन नंबर ए है ये ज़्यादा। वर्चुअल मेमोरी क्या होता है, ये पहले virtual address space is a larger than the physical में, बिल्कुल वर्चुअल एड्रेस स्पेस होगा वो बड़ा होगा किससे, तो मेरा फिजिकल मेमोरी से वो बड़ा होगा, तभी तो हम उसको एक्सेस कर पाएंगे। तो option number A is the right answer, option number A is the right answer. फालतू का आप लोग का डिस्कशन करने में ना, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो बेसिकली यहां पे क्या होता है, बिल्कुल यहां पे एक लॉजिक यहां पे ये समझिए यार तुम लोग ना, ठीक है, क्या हो रहा है, एक सेकंड पहले उसको हटाने दो, पहले क्या हो रहा है। हम्म चलिए पहले क्वेश्चन को समझाते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्वेश्चन समझाते हैं। यहाँ पे पूछा क्या गया है, अगर वर्चुअल मेमोरी सिस्टम है, वर्चुअल मेमोरी सिस्टम क्या होता है, तो सबसे पहले आप ये समझिए कि वर्चुअल मेमोरी मेरा बेसिकली जो होता है, वर्चुअल मेमोरी जो मेरा होता है वो क्या होता है, पार्ट ऑफ हार्ड डिस्क होता है। यानी कि ये हमारा रैम है और ये मेरा हार्ड डिस्क है, ये रैम है मेरा और ये मेरा हार्ड डिस्क है, ठीक है। तो अब ये रैम हो गया और ये मेरा हार्ड डिस्क हो गया। तो हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट होता है, हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट होता है जो रैम की तरह काम करेगा, तो उसे हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। समझिएगा पहले, उसे हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। रैम का कुछ ऐसा पार्ट होगा जो बेसिकली हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट होगा जो रैम की तरह काम करेगा, उसे हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहेंगे, ठीक है। अब यहां पे क्या पूछा गया, यहां पे एड्रेसिंग के बारे में पूछा गया है। अब वर्चुअल एड्रेस क्या होता है, तो वर्चुअल एड्रेस कहने का मतलब है कि ये एड्रेस और ये एड्रेस इंक्लूड हुई, यानी कि जितना एक्चुअल में अवेलेबल है और प्लस और जितना ऐड कर दिए हैं। वर्चुअल एड्रेस स्पेस कहने का मतलब है कि रैम मेरा मान लीजिए चार जीबी का है, अब चार जीबी में हम दो जीबी और ऐड कर दिए हार्ड डिस्क का कुछ पार्ट को ऐड करके। समझिएगा पहले, मेरे पास एक्चुअल फिजिकल मेमोरी कितना है, चार जीबी है, हम वर्चुअल को ऐड कर दिए, यानी हार्ड डिस्क का कुछ ऐसा पार्ट है जो ऐड कर दिए, तो ये दोनों का एड्रेस कंज्यूम करेंगे, तो ये हो जाएगा मेरा वर्चुअल एड्रेस। तो टेक्निकली जो फिजिकल मेरा रहेगा उससे तो ज्यादा ही है ना वर्चुअल का, यानी कि अभी तक ये आपका फिजिकल था, ये आपका फिजिकल था, आप इसमें भी ऐड कर दिए तो ये इससे तो ये ज्यादा ही है ना मेरे भाई, इससे तो ये ज्यादा ही है, इसीलिए ये मेरा कंसीडर होगा वर्चुअल एड्रेस में larger than the physical memory. ठीक है, वर्चुअल यानी कि हमें जो टोटल मिल रहा है वो उससे बड़ा मिल रहा है। ठीक है, ये कहने का मतलब है, that is the virtual. I hope you getting the point, समझ में आ गया? ठीक है, चलिए तो ये क्वेश्चंस के लिए, और यहाँ पे कुछ वर्चुअल एड्रेस स्पेस में क्या आ गया, तो आपका जो जितना था एक्चुअल वर्चुअली जो जोड़ दिया, मेरे पास चार जीबी था, हम उसमें दो जीबी और एक्स्ट्रा कर दिए तो मेरा छह हो गया, तो वर्चुअल में ये पूरा कंसिडर आउट किया जा रहा है, that's why known as a physical से वो बड़ा है, तभी तो उसका यूटिलाइज हम कर पा रहे हैं। ठीक है, चलिए फिजिकल यहां जो कंसिडर होता है वो रैम का है, ठीक है, वो रैम के बारे में बोल रहा है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, अगला question which are following scheduling algorithm can lead starvation. ठीक है, अगर starvation, it's not about the capacity, it's about the address spacing. यार एड्रेस हम किसका यूज करेंगे वो पूछा हो गया। अब बहुत सा बच्चों का है कि सर ऑप्शन नंबर सी क्या, virtual memory directly access, virtual memory directly physical memory को एक्सेस नहीं करेगा, पहले एड्रेस के हिसाब से एक्सेस करेगा, पहले एड्रेस पे जाता है फिर उस मेमोरी को एक्सेस करता है, तो डायरेक्टली हम लोग एक्सेस नहीं कर सकते। ये तो लिखा है ना कि डायरेक्टली नहीं, अगर मान लो कि उसको जरूरत ही नहीं तो क्या पहले चेक करेगा कि क्या वहां पे है डेटा है, तब जाके एक्सेस करेगा, इसलिए सी डायरेक्ट कहना ये इलॉजिकल है। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा है जिसमें स्टारवेशन देखने को मिल रहा है, इनमें से किसमें है जिसमें आपको स्टारवेशन देखने को मिलता है, what is the right answer. ठीक है, what is the right answer. Starvation यानी कि ड्यू टू लो प्रायोरिटी अगर किसी प्रोसेस को वेट करना पड़ रहा है, ड्यू टू लो प्रायोरिटी अगर किसी प्रोसेस को वेट करना पड़ रहा है तो उसको हम लोग स्टारवेशन का प्रॉब्लम कहते हैं। आ, अच्छा, round robin, round robin first come first serve के बारे में अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, अगर मैं देख पा रहा हूं यहाँ पे बिल्कुल ठीक है। अब बात समझो, राउंड रॉबिन तो होगा नहीं, क्यों नहीं होगा? क्योंकि राउंड रॉबिन मेरा प्रिमिटिव शेड्यूलिंग है। देखो स्टारवेशन पहले क्या होता है ये समझिए, स्टारवेशन होता है अगर due to low priority, due to low priority अगर किसी प्रोसेस को, ड्यू टू लो प्रायोरिटी अगर किसी प्रोसेस को वेट करना पड़ रहा है तो स्टारवेशन का प्रॉब्लम आता है। ठीक है, ड्यू टू लो प्रायोरिटी। अब बात यह समझिए, अगर हम राउंड रॉबिन पे काम करते हैं तो राउंड रॉबिन प्रोसेस P1 है, P2 है और P3 है, ठीक है। इसको काम करना है पांच, इसको काम करना है दस, इसको काम करना है पंद्रह। और मैंने ये डेडलाइन दिया है कि हर प्रोसेस को तीन तीन मिनट का समय देंगे। तो भाई तीन मिनट इसको मिला, फिर अगला तीन मिनट इसको मिला, किसी को वेट तो करने की जरूरत नहीं पड़ी, यहां तो वेटिंग तो हो ना ही रहा है, तो ये तो होगा ही नहीं, ये तो किसी हक पे नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहां पे किसी को प्रियोरिटी की वजह से रुकना नहीं पड़ रहा है। हर प्रोसेस की जो रिक्वायरमेंट है सबको बोला गया है कि तीन तीन मिनट सबको हम देंगे, तुम प्रधानमंत्री हो, तुम कोई भी हो, हम हर तीन मिनट में तुम्हारे पास आएंगे। तो पहला तो होएगा नहीं। दूसरा आते हैं first come first serve. First come first serve, पहले प्रधानमंत्री आएगा उसको भी पहले सर्विस मिलेगा, पहले एक नौकर आ जाएगा उसको भी सर्विस मिलेगा, पहले गरीब आ जाएगा उसको मिलेगा, विराट कोहली आ जाएगा उसको, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। तो यहां पे भी प्रियोरिटी वाली बात नहीं है, तो ये भी मेरी नहीं होगी। तीसरा है सॉर्टेड जॉब नेक्स्ट। ये क्या बोल रहा है कि पूरे प्रोसेस में देख रहा है कि सबसे छोटा काम किसका है। दैट मीन्स प्रियोरिटी का सेंस बन रहा है ना, प्रियोरिटी का सेंस बन रहा है ना कि पूरे प्रोसेस में सबसे कम समय किसको लग रहा है, तो प्रियोरिटी दे रहे हैं ना भाई कि जिसका काम कम है उसको हम पहले करेंगे। दैट मीन्स यहां पे मेरा स्टारवेशन का लीड होगा, यहां पे मेरा स्टारवेशन को देखने को मिलेगा, ठीक है, बिल्कुल। तो अगर मैं बात करता हूं तो कहां पे होगा, तो सॉर्टेड। तो आपको इस तरह अगर सारा रूल याद रहेगा तो आपको ऐसे एलिमिनेट करना पड़ेगा, ठीक है, एलिमिनेट कर करके आप बनाइएगा, ठीक है। तो पहले एलिमिनेट कर करके बनाइएगा। तो राइट आंसर क्या हो गया, option number C is the right answer, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, क्या पूछा गया है प्यारे student, in multi level queue scheduling how are process typically categorize. Multi level queue का सेंस इसमें बनता है, थोड़ा सा क्यू का सेंस बनता है, ठीक है, तो उससे भी आप क्वेश्चन थोड़ा सा बना सकते हैं। Based on the priority of the CPU burst time पे होगा, या मतलब मल्टी लेवल क्यू क्या है, ठीक है, बिल्कुल। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे। अगर हम बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों multi level queue scheduling, queue है अलग अलग बना हुआ है, ट्रैक टाइप यहाँ पे क्यू रूप में बना हुआ है, ठीक है। तो मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग है, यहाँ पे मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग है। तो ये पूछा गया है कि how are process type, कोई भी प्रोसेस को कैटेगराइज किया कैसे किया था, मल्टी लेवलिंग अगर बात है बेस्ड ऑन द प्रियोरिटी, बिल्कुल मल्टी लेवल जो है वो मेरा नॉन प्रिमिटिव में आ रहा है और नॉन प्रिमिटिव ये प्रियोरिटी के हिसाब पे काम करता है। तो राइट आंसर यहां पे क्या हो गया अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो बेस्ट याद रखिएगा कि मल्टी लेवल में प्रियोरिटी सबसे बड़ा फैक्टर है। बिल्कुल Amit you are right, Swati is right. तो based on the priority and CPU burst time, ठीक है, तो मल्टी लेवल क्यू में क्या होता है, तो प्रियोरिटी और सीपीयू बर्स्ट टाइम के हिसाब से यहां पे काम करता है, ठीक है। चलिए, तो याद रखिएगा प्रियोरिटी भी फैक्टर बनता है और यहां पे ठीक है, आस मोरनी हूं मैं। अच्छा भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, चलिए तो अब थोड़ा सा यहां पे समझिए, बहुत सारे बच्चों को दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर मल्टी लेवल क्यू काम कैसे करता है। ये क्या करता है कि हम जितना भी प्रोसेस किए हुए हैं, जितना भी प्रोसेस दिया हुआ है, इसको ये कैटेगराइज करता है। कैटेगराइज कैसे होता है, कैटेगराइज कैटेगराइज कैसे करता है, तो याद रखिएगा, जैसे कि मान लो कि कोई बैच प्रोसेसिंग है तो बैच प्रोसेसिंग का अलग क्वेरी हो गया। अगर मान लो कि कोई टाइम शेयरिंग है तो टाइम शेयरिंग का अलग। तो बेसिकली ये प्रियोरिटी, ये प्रियोरिटी और प्रियो आ, कोई मान लो कि इंटरलीप प्रोसेस है तो ये कैटेगराइज करता हुआ है, ये कैटेगराइज करता है। तो याद रखिएगा कि मल्टी लेवल है वो कैटेगराइज करता है दो फैक्टर पे, एक बर्स्ट टाइम पे और दूसरा प्रायोरिटाइजेशन पे। अब ये बर्स्ट टाइम क्या होता है, बर्स्ट टाइम कहने का मतलब होता है, बर्स्ट टाइम कहने का मतलब यहां पे हो जाता है एग्जीक्यूशन टाइम। बर्स्ट टाइम कहने का मतलब हो गया यहां पे एग्जीक्यूशन टाइम, ये मेरा एग्जीक्यूशन टाइम मेरा हो गया, ठीक है। तो ये याद रखिएगा एग्जीक्यूशन। तो ये based on the priority and CPU burst, तो option number A is the right answer, option number A is the right answer, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट, उस पर हम बात करते हैं। अगला question, which of the following scheduling can lead us. अच्छा ये क्वेश्चन हो चुका है। What is the primary purpose of page table in the virtual memory management? Virtual memory management में आ, कौन सा ऐसा है जो वर्चुअल मेमोरी एड्रेस स्पेस में कौन सा काम है, बेसिकली ये आपसे पूछा गया वर्चुअल मेमोरी एड्रेस स्पेस में। What is the primary purpose of page table, what is the primary purpose of page table, page table का प्राइमरी पर्पस क्या होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये, हाँ बिल्कुल प्राइमरी पर पेज टेबल, तो इसका बेसिकली इसका काम ये होता है कि मैपिंग करने का काम करता है वर्चुअल एड्रेस और वर्चुअल एड्रेस और फिजिकल। तो पेज टेबल का जो बेसिकली यूज होता है वो क्या करता है, वर्चुअल एड्रेस और फिजिकल एड्रेस के बीच में मैपिंग करने का काम करता है, ठीक है। तो याद रखिएगा बेसिकली जो इसका काम है पेज टेबल का, वो पेज टेबल का काम क्या करता है स्टूडेंट, तो इसका काम है मैपिंग करना, ठीक है। चलिए, तो इसका बेसिकली काम क्या है, आप इसको ये भी बोल सकते हैं it is use to translate, ये ट्रांसलेट करता है, ये ट्रांसलेट करता है क्या, तो लॉजिकल एड्रेस को, ये लॉजिकल एड्रेस को और logical address and physical address, logical address and physical address को ये क्या करता है, तो ये मेरा ट्रांसलेट करने का काम करता है, ठीक है। तो बेसिकली है क्या, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, इसको ऐसे समझिए कि मान लीजिए कि कोई भी प्रोसेस उसको नंबर ऑफ पेजेस में डिवाइड किया जाता है, कोई भी प्रोसेस है उसको नंबर ऑफ पेजेस में डिवाइड किया जाता है। पेज वन, पेज टू, मान लीजिए पेज वन ये दे दिया गया, ये पेज वन, ये page two, page three, page four, ये हो गया आपका फिजिकल। ये क्या किया कि पेजिंग में बेसिकली ये काम होता है, आ, पेजिंग में बेसिकली ये किया क्या है, पेजिंग एक मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक, समझो पहले इसको बहुत क्लियर कर देते हैं थोड़ा सा, ठीक है। बेसिकली क्या है कि पेजिंग, आ, पेजिंग मेरा क्या करता है यहाँ पे, अगर हम बात करते हैं पेजिंग पे, तो पेजिंग का बेसिकली काम क्या है प्यारे स्टूडेंट, अगर मैं बात करता हूं पेजिंग क्या, तो पेजिंग का बेसिकली काम क्या होता है ये याद रखिएगा। पेजिंग का बेसिकली काम ये होता है कि कोई भी अगर फिजिकल एड्रेस, आप इसको ऐसे समझिए पहले, ठीक है, ठीक है, थोड़ा इसको समझिए कि पेजिंग में क्या करता है कि हमारा एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन था, एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन था, यानी कि सिंपल सा बात है, कुछ डेटा यहाँ है, कुछ डेटा यहाँ है, तो बीच का स्पेस मेरा बर्बाद हो रहा है, that is called external fragmentation. तो इसी प्रॉब्लम को दूर किया था पेजिंग। पेजिंग क्या करता है, यानी कि फ्रेगमेंटेशन के पार्ट को ये दूर कर रहा था। अब अगर मैं बात करता हूं पेजिंग काम कैसे करता है, तो पेजिंग का काम करने का तरीका ये होता है कि ये जितने भी प्रोसेस हैं, जितने भी प्रोसेस हैं उसका एक लॉजिकल, एक लॉजिकल मैपिंग करता है, लॉजिकली पार्टीशन कह सकते हैं, जिसको पेजेस कहते हैं। नंबर ऑफ पेजेस में पेजेस वन, मतलब ये क्या करता है, पहले पेजेस बनाता है, pages one, pages two, pages three और पेजेस फोर, और ये रैम को डिवाइड करता है नंबर ऑफ फ्रेम में, रैम को डिवाइड करता है नंबर ऑफ फ्रेम में, frame one, frame two, frame three, frame four. अब क्या है यहां पे समझिएगा, पहले कोई भी प्रोसेस क्या किया, प्रोसेस को नंबर ऑफ पेजेस में डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब क्या करता है, इसका सबसे बड़ा खासियत है, अगर मान लीजिए कि ये प्रोसेस P3 यहाँ पे खाली होने वाला है, तो ये पहले से पता होगा कि प्रोसेस मान लीजिए P1 यहाँ है और P2 यहाँ पे है, P4 यहाँ पे होने वाला है। अगर मान लीजिए कि बीच का ये वाला खाली होने वाला है, तो ये पहले से उसको पता है, और यहाँ पे वो क्या करेगा कि अगला अगर मान लीजिए P5 आ रहा है तो P5 को यहाँ पे एलोकेट करेगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस किया। अब यही प्रोसेस जाता है फ्रेम में, अब यही प्रोसेस जाता है फ्रेम, यानी कि प्रोसेस और फ्रेमिंग का मैपिंग होता है। अब कौन सा प्रोसेस किस फ्रेम में रखा गया है, इसी का एक मतलब इंडेक्सिंग किया जाता है। वो किसमें किया जाता है, तो वो मेरा पेज टेबल में किया जाता है। तो बेसिकली इसकी जो एड्रेसिंग है वो क्या हो गई, वो फिजिकल एड्रेस, सॉरी ये मेरा लॉजिकल एड्रेस है और इसकी जो एड्रेसिंग होती है उसको फिजिकल एड्रेस कहा जाता है। समझो पहले ये क्या करता है, जो प्रोसेस की जो एड्रेसिंग होती है उसको हम लोग लॉजिकल एड्रेस कहते हैं, और जो मेरा फ्रेम की एड्रेसिंग होती है उसको फिजिकल एड्रेस कहते हैं, क्योंकि फ्रेम किसको बांटा गया, हार्ड रैम को बांटा गया, और रैम तो मेरा फिजिकल है, तो इसके एड्रेस को कहा जाएगा फिजिकल, इसके एड्रेस को कहा गया लॉजिकल। अब कौन सा लॉज, कौन सा पेज किस फ्रेम में रखा गया है, ये सारा डिटेल हमें यहां रखा जाता है, और इसे ही हम लोग कहते हैं क्या, इसे ही हम लोग कहते हैं पेज टेबल, इसे ही हम लोग कहते हैं पेज टेबल, या इसको पेज मैपिंग टेबल कह दीजिए, इसको पेज मैपिंग टेबल भी कह दीजिएगा तो भी ये चलेगा। अब समझ में आ गया, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे टू वर्चुअल एड्रेस यानी कि वही लॉजिकल एड्रेस हो गया, वर्चुअल एड्रेस को फिजिकल एड्रेस से मैपिंग करने का काम, ठीक है। तो option number A is the right answer, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, अगर मैं बात करता, अभी नौ बजे है, हाँ हाँ बाय मिस्टेक नौ बजे क्लास लग गया, ध्यान में था नहीं, छह बजे था। हाँ, प्रोसेस का एड्रेस को फिजिकल लॉजिकल कहते हैं और हार्ड डिस्क एड्रेस को फिजिकल कहते हैं। चलिए इस क्वेश्चन में बात करते हैं। Which of the following handle deadlock in operating system. Deadlock में कौन सा, डेडलॉक को हैंडल करने के लिए कौन से टेक्निक का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। डेडलॉक को हैंडल करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जा रहा है, ये आपसे पूछा गया है। डेडलॉक को हैंडल करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जा रहा है, ये आपसे पूछा गया है। तो डेडलॉक को हैंडल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, डेडलॉक प्रिवेंशन भी होता है, डेडलॉक डिटेक्शन भी होता है, डेडलॉक अवॉइडेंस भी होता है। हैंडल करने के लिए सब होता है। यूज टू हैंडल, हैंडल में तो सब आ जाएगा ना, हैंडल में तो सब आ जाएगा। हम लोग डिटेक्ट भी करते हैं, अवॉइड भी करते हैं और प्रिवेंट भी करते हैं। तो यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव होगा, यानी कि more than one of the above होगा। अरे भाई कौन कौन सा टेक्निक का हैंडल, तो डेडलॉक से हैंडल करने के लिए सब आता है ना भाई, सब आएगा ना। हम लोग डिटेक्ट भी कर सकते हैं, हम लोग प्रिवेंट भी कर सकते हैं और हम लोग अवॉइड भी कर सकते हैं, ये तीनों काम कर सकते हैं। इसीलिए आंसर यहाँ पे ऑल है। ये थोड़ी ना बोला कि स्पेसिफिक किसी एक काम के बारे में थोड़ी ना बोला है, ठीक है, स्पेसिफिक एक काम के बारे में थोड़ी ना बोला, ये सब के बारे में बोला है। तो इसीलिए आंसर मेरा हो गया यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव हो गया, ठीक है। इसीलिए आंसर यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव हो गया, इसीलिए आंसर मेरा ऑल ऑफ द अबव हो गया। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। In distributed operating system which of the following is a major challenge. Distributed operating, हाँ बिल्कुल, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग कोई प्रियोरिटी नहीं है यार, हैंडलिंग में कोई प्रियोरिटी नहीं होता यार।
चलिए, तो अगर हम बात करते हैं synchronization the system clock across different machine, managing single user, तो अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, तो सबसे पहले ये डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है क्या? डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम कहने का मतलब क्या हो गया कि मेनी डिफरेंट नोड, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट नोड है वो कलेक्टिवली किसी काम को अगर एग्जीक्यूट कर रहा है, एग्जीक्यूट कर रहा है तो उसे हम लोग कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम। तो हैंडलिंग फाइल सिस्टम परमिशन, ये कोई चैलेंज नहीं बनेगा। Yes, synchronizing the system clock across different machine, ये इसका सबसे बड़ा चैलेंज बन सकता है, ठीक है। सबका सिस्टम क्लॉक को सिंक्रोनाइज करना अलग अलग सिस्टम पे, ये इसका सबसे बड़ा चैलेंज बन सकता है। बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट, तो सारे स्टूडेंट यहाँ पे सही जा रहे हैं, तो option number B is the perfect answer. चलिए अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे स्टूडेंट, वो देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, which of the following is a algorithm is commonly used for disk scheduling. Disk scheduling के लिए ये हम लोग कुछ दिन पहले ही पढ़े हैं, कुछ दिन पहले ही पढ़े हैं, तो आप मुझे बता सकते हैं कौन सा ऐसा है जो बेसिकली डिस्क शेड्यूलिंग के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, ठीक है। तो डिस्क शेड्यूलिंग में कौन कौन है, आपने कुछ दिन पहले ही पढ़ा है। मैंने बताया था कि एफ सी एफ एस होता है, एफ सी एफ एस होता है, एस आर टी एफ होता है, एस आर टी एफ होता है, स्कैन होता है, स्कैन होता है, ठीक है, सर्कुलर स्कैन होता है, सर्कुलर स्कैन होता है, ठीक है, सर्कुलर स्कैन होता है, लुक होता है, और फिर मेरा सर्कुलर लुक होता है, ये मेरा सर्कुलर लुक होता है। तो ये आपका पूरा का पूरा यहाँ पे हो गया, ये आपका पूरा एक दो तीन और तीन छः होता है। तो कौन सा राइट आंसर हो गया, तो यहाँ पे more than one of the above हो गया, क्योंकि कुछ दिन पहले ही हम लोग पढ़े हैं F C F S, S R T F, scan, C scan, look, ये सारा इसका पार्ट होता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, what is the main function of the kernel in the operating. Kernels का मेन फंक्शन क्या होता है, कर्नल का, ठीक है, कर्नल क्या होता है, तो core of the operating system होता है, बिल्कुल core of the operating system होता है। तो उसका मेन फंक्शन आपसे पूछा गया है कि क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। मेन फंक्शन क्या होगा ये आपसे पूछा गया कि कर्नल का मेन फंक्शन क्या होता है, ठीक है। To manage the hardware resource, तो सबसे पहला काम तो यही हो गया, हार्डवेयर रिसोर्स को ये मैनेज करता है, या फिर अगर मैं बात का हार्डवेयर रिसोर्स को ये मैनेज करता है, या फिर आपको यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करता है, या फिर आपका क्या होगा ये आपसे पूछा गया है। तो अगर पूछा गया सबसे बड़ा पार्ट क्या है इसका, Core of the operating system होता है, कोर ऑफ द ओएस होता है, जिसका बेसिकली काम जो होता है हार्डवेयर रिसोर्स को मैनेज करना, to manage a hardware resource. आपका कंप्यूटर जो है, बिल्कुल option number A is the fact है, जो जिन्होंने ए बोला वो जंग जीत चुके हैं भाई। एप्लीकेशन पे डील इसका नहीं होता, इसका सॉफ्टवेयर पे डील नहीं होता है, इसका एप्लीकेशन पे डील नहीं होता, इसका सॉफ्टवेयर पे डील नहीं होता, इसका डील कहाँ होता है? हार्डवेयर पे होता है। आपके लैपटॉप में एसजेएफ कहाँ लिखे हैं यार, एसजेएफ कहाँ लिखे हैं, एसजेएफ कहाँ लिखे हैं, कहीं लिखे हैं एसजेएफ? एसआरटीएफ लिखे, मतलब एसएसटीएफ, सॉर्टेड सिक्स एसआरटीएफ, अच्छा एसएसटीएफ यार, sorted seek time first, SSTF, SSTF, ठीक है, एसएसटीएफ होता है, ठीक है। चलिए, तो कर्नल का मेन फंक्शन क्या है? तो हार्डवेयर रिसोर्स को मैनेज करना, ये इसका मेन फंक्शन होता है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है? What is the main difference between paging and segmentation memory? Paging and segmentation में सबसे बड़ा अंतर क्या है? पेजिंग एंड सेगमेंटेशन में सबसे बड़ा अंतर क्या है, ये आपसे पूछा गया। पेजिंग एंड सेगमेंटेशन में what is the main difference between paging and segmentation? तो पेजिंग एंड सेगमेंटेशन का मेन डिफरेंस क्या है, ये आपसे पूछा गया। क्या अंतर है इन दोनों का, ये दोनों का क्या अंतर है, ये आपसे पूछा गया। पेजिंग एंड सेगमेंटेशन का मेन डिफरेंस क्या है। चलिए, अगर मैं बात करता हूँ पेजिंग एंड सेगमेंटेशन का मेन डिफरेंस, तो paging divide memory in fix size block while segmentation divide into variable size block. Yes, ये पार्ट है, ठीक है। अगर यहाँ पे देखा जाए, यहाँ पे पहला लाइन तो बिल्कुल सही है अगर देखा जाए, ठीक है, ये पहला लाइन तो सही है। Paging is use for file storage while segment use for, गलत है, दोनों का इस्तेमाल फाइल स्टोरेज के लिए, तो ये लाइन तो गलत है। Paging allow multiple process to share while, नहीं, सिर्फ यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है, ये फैक्ट है कि पेजिंग क्या करता है, मेमोरी को फिक्स साइज में डिवाइड करता है, और सेगमेंटेशन क्या करता है, वो मेरा वेरिएबल साइड में, ठीक है, ठीक है, वो मेरा वेरिएबल साइड में डिवाइड करता है। तो ये हो गया इसके बारे, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो पेजिंग का काम करने का तरीका यही है, पेजिंग का काम करने का तरीका यही है फिलहाल, ठीक है। पेजिंग फिक्स साइज में, देखो पेजिंग और सेगमेंटेशन है ना, दोनों एक तरह का मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक ही है, दोनों एक तरह का मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक ही है, ठीक है। और दोनों का जो आ, मतलब पार्टीशन है कुछ इसी प्रकार से है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, राइट आंसर मेरा यहाँ पे क्या हो गया, option number A is the right answer, option number A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। In a process control block PCB, ठीक है, प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक होता है क्या, तो किसी भी प्रोसेस का जो डेटा स्ट्रक्चर, कोई भी प्रोसेस का अगर मेरा जो डेटा स्ट्रक्चर है, किसी भी प्रोसेस का मेरा जो डेटा स्ट्रक्चर है उसे हम लोग पीसीबी कहते हैं। किसी भी प्रोसेस का जो डेटा स्ट्रक्चर है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग, बिल्कुल, तो याद रखिए कोई भी प्रोसेस का जो डेटा स्ट्रक्चर उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग पीसीबी कहते हैं। सवाल आपसे क्या पूछा गया है स्टूडेंट, सवाल आपसे ये पूछा गया है मेरे प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों सवाल ये आपसे पूछा गया है, बिल्कुल कौन सा पार्ट है जो इसमें इंक्लूड नहीं होता है, कौन सा पार्ट है जो इसमें इंक्लूड नहीं होता। प्रोग्राम काउंटर तो होता है इसमें, ठीक है। प्रोसेस स्टेट, सीपीयू रजिस्टर, अगर मैं बात करता हूं कौन सा पार्ट है जो इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है, कौन सा पार्ट है अगर इंक्लूड इसमें नहीं होता, अगर मैं बात करता हूं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे कि क्या क्या चीज़ होता है यहाँ पे, तो थोड़ा सा अगर इसको देख पाएँ तो होता है क्या क्या, तो किसी भी प्रोसेस के बारे में, किसी भी प्रोसेस के बारे में कौन कौन सा इंफॉर्मेशन होता है वो देखते हैं। तो मेरा पीसीबी में क्या क्या होता है, प्रो, प्रोसेस आईडी होता है, प्रोसेस आईडी मेरा होता है, प्रोग्राम काउंटर मेरा होता है, प्रोग्राम काउंटर होता है, ठीक है, प्रोसेस आईडी होता है, और प्रोसेस आईडी हो गया, प्रोग्राम काउंटर हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं प्रोसेस स्टेट होता है, प्रोसेस स्टेट भी होता है। क्या कहना चाह रहे हैं राज पटेल जी आप? ठीक है सर, क्वेश्चन नहीं, प्रोसेस स्टेट हो गया, प्रोसेस स्टेट हो गया, ये इसके बारे में हो गया, प्रोसेस स्टेट हो गया। उसके बाद क्या होगा, प्रियोरिटी हमारा होता है, प्रियोरिटी होता है, प्रियोरिटी हमारा होता है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं जनरल पर्पस रजिस्टर हो जाएगा, जनरल पर्पस रजिस्टर होता है, जनरल पर्पस रजिस्टर है, जनरल पर्पस रजिस्टर है, ठीक है, जनरल पर्पस रजिस्टर होता है, सीपीयू रजिस्टर नहीं बोल रहे हैं, तो जनरल पर्पस रजिस्टर होता है। और क्या होता है, लिस्ट ऑफ ओपन फाइल होता है, लिस्ट ऑफ ओपन फाइल होता है, ठीक है, जनरल पर्पस या रजिस्टर भी उसको बोल सकते, सीपीयू रजिस्टर भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सीपीयू रजिस्टर भी बोल सकते हैं। लिस्ट ऑफ ओपन फाइल होता है, list of open, list of open file भी होता है, लिस्ट ऑफ ओपन फाइल भी होता है, ठीक है, लिस्ट ऑफ ओपन फाइल भी होता है, लिस्ट ऑफ ओपन फाइल होता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा नहीं होता है ना, तो ऑल ऑफ द अबव होगा। यहाँ पे होना चाहिए एक नॉट नहीं होना चाहिए, नॉट नहीं होना चाहिए। तो according to this question, according to this question क्या होगा कि मेरा नन ऑफ द अबव होगा। लेकिन यहाँ पे not according to this question, क्योंकि नॉट पूछा हुआ है तो ये तो सब है, तो आंसर मेरा गलत, तो नन ऑफ द अबव है। लेकिन यहाँ पे नन ऑफ द अबव ना होके होना चाहिए था ऑल ऑफ द अबव। यहाँ पे नॉट नहीं होता तो ये मेरा more than one of the above होता, ठीक है। ये नोट हटा देते हैं और more than one of the above होगा, यहाँ पे नोट हटा देते हैं, ठीक है। Which are the following, which of the following is typically include, कौन कौन सा इंक्लूड होता है? बिल्कुल, अगर नॉट है तो ई होगा और नॉट हटा देते हैं तो मेरा more than one of the above हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आंसर यहाँ पे more than one of the above लिख दे, ठीक है।
याद रहेगा। तो इसलिए आंसर मेरा more than one of the above. दोनों कंडीशन मैंने आपको बता दिया, कौन कौन होता है ये दिमाग में रख लीजिए, किसी प्रोसेस में इतना सारा इंफॉर्मेशन है जो आपका रखा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, which are not a technique to prevent deadlock. Deadlock और प्रिवेंशन का इनमें से कौन सा एक टेक्निक जो नहीं है, इनमें से कौन सा है जो डेडलॉक प्रिवेंशन का technique, which is the following not a technique of deadlock prevention, not a technique of deadlock prevention का टेक्निक इनमें से कौन सा नहीं है, ठीक, कौन सा है जो डेडलॉक प्रिवेंशन का टेक्निक नहीं है। तो अगर हम बात करते हैं तो रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ अगर यहां पे देखा जाए, बिल्कुल नहीं, तो डेडलॉक प्रिवेंशन के लिए बैंकर्स एल्गोरिदम तो होगा ही, बैंकर्स एल्गोरिदम तो होगा ही अगर मैं बात करता हूं यहां पे। तो अगर यहां पे देखा जाए, ठीक है, और रिसोर्स एलोकेशन जो होता है वो मेरा डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन का काम करता है, ये डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन का काम करता है, डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन का काम दोनों करता है, तो ये भी मेरा होगा। टू फेज लॉकिंग है, ये नहीं होता, ये बेसिकली एक प्रोटोकॉल है, नहीं होता कौन है, ये कौन नहीं है ये पूछा गया है, तो आपका ये होता है, ये बेसिकली आपका डिटेक्शन और प्रिवेंशन दोनों का काम करता है, ठीक है। बैंकर्स एल्गोरिदम तो होता ही है, ठीक है, बैंकर्स एल्गोरिदम तो होता ही है। तो क्या यहां पे हो जाएगा आंसर, कौन नहीं होता है, तो टू पास जो टू फेज लॉकिंग है ये नहीं होगा। बेसिकली ये एक तरह का प्रोटोकॉल होता है, एक तरह का प्रोटोकॉल होता है जो concurrency control, concurrency control system में, इसमें कंकरेंसी कंट्रोल सिस्टम में इसका इस्तेमाल, कंकरेंसी कंट्रोल सिस्टम में इसका यूटिलाइजेशन किया जाए, कंकरेंसी कंट्रोल सिस्टम में इसका पूछा जाता है, ठीक है, ठीक है। चलिए कौन सा, अच्छा सॉरी, डेडलॉक प्रिवेंशन है ना, ये तो डेडलॉक अवॉइडेंस का होता है, ये डेडलॉक को अवॉइड करने, डेडलॉक डी ई डेडलॉक को अवॉइड करने के लिए, डेडलॉक को अवॉइड करने के लिए इसका इस्तेमाल किया। तो देखो एक बात मैं समझा, सुनो मेरी बात को, सुन लो मेरी कहानी को, पूरा कहानी समझा देते हैं। तो प्रिवेंशन की अगर हम बात लें, अवॉइडेंस को प्रिवेंशन की कैटेगरी में हम रख सकते हैं यहाँ पे, तो लेकिन टू फेस लॉकिंग है जिसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, टू फेज लॉकिंग है जिसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं, इस वजह से इसका काम क्या है, तो डेडलॉक को डिटेक्ट और प्रिवेंट करता है। इसका काम क्या है, तो डेडलॉक को ये क्या करता है, अवॉइड करता है। तो चलो इसको भी हम कंसिडर आउट कर लेते हैं। तो कौन सा है जो एकदम नहीं है, तो वो मेरा टू फेज है जिसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है इससे, ठीक है। तो इन that case हम यहाँ पे टू फेज लॉकिंग को ही मानेंगे, क्योंकि वो एक तरह का प्रोटोकॉल है, कंकरेंसी कंट्रोल्स मैकेनिज्म हैंडल करने के लिए इस्तेमाल में लाया था। आपने ग्रो एंड श्रिंक के बारे में सोचा, ठीक है।
चलिए, तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो गया, तो मेरा यहाँ पे टू फेस लॉकिंग हो जाएगा, ये आपका क्रिएट हो, ठीक है। हाँ, एक चीज और हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ, चूंकि more than one of the above option दिया हुआ है तो ये तो प्रिवेंशन के लिए है ना, तो more than one of above दिया है तो ये तो मेरा हो गया डिटेक्शन के लिए, ये ये मेरा अवॉइडेंस के लिए होता है, अवॉइडेंस के लिए होता है। हाँ, तो यहाँ पे अगर more than one of the above दिया हुआ है तो हम ये भी कंसीडर कर लेंगे और ये भी कंसीडर कर लेंगे, तो उस केस में मेरा more than one of the above हो जाएगा, ठीक है। हाँ, एक पॉइंट यहाँ पे बनता है, बिल्कुल एक पॉइंट यहाँ पे जरूर बनता है, बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट, कि अगर हम प्रिवेंशन शब्द यहाँ पे देख रहे हैं और ऑप्शन मेरा more than one of the above दिया हुआ है तो ये भी कंसीडर होगा, क्योंकि ये अवॉइड के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसका तो कोई लेना देना है ही नहीं, तो इसीलिए आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल, अगर more than one of the above दिया है तो देखो आपका जो bpsc का एग्जाम है ना, इसी की परीक्षा है कि कौन सा होगा, आपको ये एलिमिनेट कर करके सीखना पड़ेगा, ठीक है। अगर यहाँ more than one of the above नहीं दिया रहता तो हम लोग टू फेस पे खेलते, क्योंकि डेडलॉक से रिश्ता है इसका बैंकर्स का, ठीक है। तो इस जैसा क्वेश्चन वैसा जवाब देना पड़े, एक ही क्वेश्चन का आंसर वेरी कर सकता है डिपेंड ऑन योर ऑप्शन क्या दिया है वहां पे, ठीक है। तो यहां पे आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि डायरेक्ट प्रिवेंशन के बारे में पूछा गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चंस इसी तरह से रहेगा एग्जाम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, डिस्ट्रीब्यूटेड में फाइल सर्वर का क्या इस्तेमाल होता है? डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में फाइल सर्वर का क्या यूज होता है यह आपसे पूछा गया। डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में फाइल सर्वर का क्या यूज होता है यह आपसे पूछा गया है, ठीक है। बेटा सुप्रिया, आपको यही bpsc तो आपका एग्जाम ले रहा है, हुबहू डायरेक्ट थोड़ी ना पूछा जाएगा, और वही चीज तो हम लोग को तैयार करना है यहाँ पे, वही चीज तो हमें तैयार करना है। तो ये क्या, to store and manage files and multiple system, ये मेरा इसके बारे में हो गया, ठीक है। Option number B is right, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देख यार, एग्जाम में आपका ना जितने भी क्वेश्चन होंगे तो पांच दस क्वेश्चन तो आपको कंफ्यूज करेंगे, और ये चीज कैसे दूर होगा, वो प्रैक्टिस से दूर होगा, ठीक है। इस इस एस्टेट का पेपर, इस इस टी आर ई 3.0 का पेपर वही अच्छा दिया है जो बहुत लगातार प्रैक्टिस कर रहा था, जिसने एस्टेट वाला भी क्लास नहीं छोड़ा था, उसको बहुत फायदा मिला यहाँ पे, ठीक है। बिल्कुल यार कंफ्यूजन ही खेला जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन पे बात करते हैं, यहाँ पे क्या है student, next question in screen.
बिल्कुल। तो अगर पूछा which the following strategy used to optimize the file system, file system को ऑप्टिमाइज करने के लिए, वाह प्रणाम करते हैं यार आप लोगों को। आंसर यहां पे ऑप्टिमाइजेशन का मतलब क्या होता है? ऑप्टिमाइजेशन का मतलब होता है कि परफॉर्मेंस को इन्हेंस करना, परफॉर्मेंस को इन्हेंस करना, यानी कि आपको डिस्क का स्पेस बढ़ाना, डिस्क का स्पेस बढ़ाने का काम, डिस्क का स्पेस इंक्रीज करने का काम। तो ये काम कौन करेगा? ये काम करेगा डिफ्रैगमेंटेशन करेगा ना मेरे भाई। फ्रैगमेंटेशन तो चलो ये एक टर्म है, बिखरा हुआ मेमोरी को कहते हैं, तो ये तो नहीं होगा। पेजिंग तो मेरा मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक है, तो ये मैनेज करता है, स्पेस थोड़ी ना बढ़ा देता है। स्पेस कौन बढ़ाता है? डिफ्रैगमेंटेशन। आप जब आप ये तो नॉर्मल थ्यो आप प्रैक्टिकल करते हो ना कि जब कंप्यूटर में डेटा आप देखना कि आपके कंप्यूटर में डिफ्रैगमेंटेशन का एक टूल्स दिया रहता है। डिफ्रैगमेंटेशन क्या करता है? जैसे अपने विंडोज को डिफ्रैगमेंट करते हो वो मेरा हार्ड डिस्क का स्पेस इंक्रीज करता है। तो बेसिकली इसका काम है स्पेस इंक्रीज करने का काम हो गया, ठीक है। तो बेसिकली डिफ्रैगमेंटेशन मेरा इसका पार्ट, पेजिंग हो गया, स्वैपिंग भी नहीं होगा, तो राइट आंसर मेरा डिफ्रैगमेंटेशन यहाँ पे होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा तो कंफ्यूज किया है बेटा आपको। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है? What is the which algorithm use to implementation of the memory management technique called buddy system. वाह, फर्स्ट फिस्ट, बेस्ट फिट या वर्स्ट फिस्ट, ठीक है। चलिए ठीक है, सबसे पहले कि आपको बडी सिस्टम करता है क्या, बडी सिस्टम क्या हो गया, बिल्कुल आते हैं आते हैं, रुक जाओ मेरे भाई, आहा थक गए। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं, हाँ नौ बजे है पेड क्लास अभी, ठीक है। तो सबसे पहले बडी सिस्टम काम करने का क्या तरीका है कि ये क्या करता है, जैसे हम लोग कहते हैं डिवाइड एंड कॉन्कर, तो ये एक मेमोरी सिस्टम को क्या करता है, ऐसे डिवाइड करता है छोटे पार्ट में, ये छोटे पार्ट में डिवाइड करके डेटा एडजस्ट करने की कोशिश करता है, यानी कि जैसे डिवाइड एंड कॉन्कर है। तो बडी सिस्टम कहने का मतलब हो गया एक ऐसा मेमोरी एलोकेशन सिस्टम जिसमें क्या किया जाता है कि मेमोरी को स्प्लिट किया जाता है, मल्टीपल पार्ट में स्प्लिट किया जाता है और फिर डेटा को यूटिलाइजेशन उसमें, डेटा को उसमें स्टोर किया जाता है। तो ये बडी सिस्टम है। अब बहुत सारे बच्चों को ये आएगा कि बडी का मतलब ये होगा, फर्स्ट फिट क्या होता है। फर्स्ट फिट कहने का मतलब क्या हो गया कि अगर ये मेरा फ्री स्पेस पड़ा हुआ है तो जब सब सबसे पहला जो खाली होगा उसमें हम बैठा देंगे, वो फर्स्ट फिट हो गया। जो सबसे पहला होगा अगर उसमें हम बैठा दिए तो वो मेरा फर्स्ट फिट हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट फिट समझ में आ गया कि फर्स्ट फिट क्या होता है। उसी प्रकार अगर हम बात करते हैं बेस्ट फिट पे, तो बेस्ट फिट क्या होता है, ठीक है। बेस्ट फिट होता है कि यानी कि अगर किसी को पाँच एमबी चाहिए स्पेस, तो जहां भी पाँच एमबी मिला वहां बैठा दिए, यानी कि जितना जरूरत है उतना हम बैठा दिए, वो मेरा बेस्ट फिट हो गया, ठीक है। वर्स्ट फिट क्या होता है कि मुझे पाँच एमबी का डेटा बैठाना था और मैंने दस एमबी वाले में बैठा दिया, तो वर्स्ट फिट हो गया। तो ये तीनों का बडी सिस्टम में कुछ लेना देना नहीं, कि इसका कोई कहानी ही नहीं बनता है। तो राइट आंसर यहाँ होगा नन ऑफ the above, ठीक है। बेस्ट फिट ये सब क्या है, एक मतलब कह सकते हैं कि एलोकेशन सिस्टम है। तो बस फर्स्ट फिट क्या करता है, जो सबसे पहला प्रोसेस, पहला जो मिलता है उसी में फिट बढ़ जाता है, ठीक है। तो बेसिकली ये सब एल्गोरिदम है किसके लिए, तो प्रोसेस अलॉटमेंट का काम करता है। ये फर्स्ट मिलता है, ये बेस्ट मिलता है, ये वर्स्ट, ये तीनों का काम करने का तरीका ये है। तो बडी सिस्टम का, इस बडी सिस्टम का काम करने का तरीका ये है कि जो भी इसको स्पेस मिला है उसको छोटे छोटे पार्ट में स्प्लिट करता है, ठीक है। तो ये दोनों का मतलब कोई सिमिलरिटी नहीं बन रहा है, इसी वजह से आंसर यहाँ पे नन ऑफ the above हो गया, ठीक है। चलिए, तो बडी सिस्टम is आप बोल सकते हैं कि allocation system which divide a larger memory block into smaller splitting part, split करता है, that is a buddy system, ठीक है। और कुछ अभी जस्ट इसके बाद वहीं जाएंगे, पांच मिनट में खत्म हो जाएगा ये class. In a multi process system which are the following common challenge for the operating system. Operating system के लिए कॉमन चैलेंजेस कौन सा होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम का कॉमन चैलेंजेस कौन सा है ये हमसे पूछा गया है। ऑपरेटिंग सिस्टम का एक कॉमन चैलेंजेस कौन है ये हमसे पूछा गया। What is the right answer. हाँ यार नाइन पी एम पे पेड क्लास है, थोड़ा सा इसको खत्म तो कर लें पहले, आते हैं इसके बाद वहीं जाएंगे।
आज बाय मिस्टेक नौ बजे लग गया, आज मेरे लिए भी दिक्कत हो जाए, ठीक है। Handling synchronous and concurrency among the multiple, तो which of the following common challenge, तो सबसे बी है जो ज़्यादा है, बी है जो सबसे ज़्यादा है। मल्टी कोर प्रोसेसर में क्या है, तो सिंक्रोनाइज करना, कंकरेंसी अमोंग द सिस्टम करना, ये थोड़ा सा ज़्यादा इसके लिए चैलेंज, तो ऑप्शन नंबर बी है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, में ज़्यादा कुछ घुमाया फिराया गया नहीं है, ठीक है।